Linka, you can start recording. Thank you. Thank you miss Linka. और मेरे साथ जुड़ी हैं हमारी international team, miss Linka, miss Sara, miss Cindy और मिस पारुल शर्मा, जो कि मेरी साथी भी हैं, डाउनलाइन भी हैं। और आज 11 फरवरी 2024 रविवार रात साढ़े आठ बजे भारत के समय अनुसार Skyworld कम्युनिटी के साथ मैं बहुत सारे अपडेट्स लेकर आया हूं। और साथ ही साथ ये खूबसूरत सफर है जिसको कोई भी मना नहीं कर सकता, और हमारे साथ साथ हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए भी बहुत ही बेहतरीन एक ऐसा आवागमन का हम लोग इंतजाम करके आप लोगों के सामने लेकर आए हैं। मतलब ट्रांसपोर्ट सिस्टम <laughs> बहुत ज्यादा प्योर हिंदी हो गई। <laughs> तो चलिए, मैं Syed Minuddin दिलवालों की दिल्ली से आज की खूबसूरत शाम Skyworld कम्युनिटी के नाम। तो जैसे कि मैंने आज इस, आज की तारीख और समय का आप लोगों को मैंने वैसे तारुफ करवा दिया है, 11 फरवरी 2024। मैं लीडर और स्पीकर के तौर पे अभी एस डब्ल्यू सी में काम कर रहा हूं और अपने भारत को मैं रिप्रेजेंट करता हूं, भारत को यहाँ पे प्रदर्शन करता हूं। एस डब्ल्यू सी के जरिए से Unitsky String Technology को लोगों के सामने लेकर आता हूं। मैंने यहाँ पे एक नॉर्मल क्लाइंट के तौर पे शुरुआत करी थी, बट आज आप लोगों के सामने एक स्पीकर और लीडर की हैसियत से बैठा हूँ, क्योंकि ये मेहनत के साथ साथ एक अच्छा सा सुनहरा मौके का फायदा भी उठाया मैंने। तो ये है मेरी अपलाइन मैनेजर और हमारी india की क्यूरेटर रेस्पॉन्सिबल और मेरी मेंटोर मिस कैट जेकब्स हैं, जो कि Skyworld कम्युनिटी में 2017 से जुड़ी हुई हैं, बहुत ही एक्टिवली पार्टनर के तौर पे काम कर रही हैं। और इनके साथ ही साथ इनका निज, निजी जिंदगी का जो तजुर्बा है वो 23 सालाना तजुर्बा इसमें है। ये पर्सनल लीडरशिप, वेलबीइंग और कॉन्शियस कोच भी हैं और उसके साथ साथ मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। तो आज के इवेंट का हमारा पर्पस क्या है, वो हमारे आज का इवेंट का जो पर्पस है, आप लोगों के सामने हम वो अनोखा और सुनहरा मौका लेकर आए हैं और लेकर आना चाहते हैं और हमेशा लेकर आ रहे हैं, जिसके बारे में हम बहुत पूरी कोशिश करते हैं कि आप लोग इस चीज से जुड़ जाएं, अपनी जिंदगी को बेहतर बनाएं और अपने आने वाली पीढ़ियों के भी जिंदगी को बेहतर बनाएं। तो आज का हमारा प्रेजेंटेशन का जो एक ओवरव्यू है वो है, सबसे पहला जो हमारा तीन अलग-अलग भाग है, उसमें पहले भाग में होगा smart world community educational platform जो है वो सभी के लिए फ्री है, कोई भी इसमें रजिस्टर कर सकता है और इसके बारे में जानकारी हासिल कर सकता है, इसके जरिए से अपना इल्म या फिर विद्या को बढ़ा सकता है। दूसरा भाग होगा Unitsky String Technology UST, जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, जिन, जिस प्रोजेक्ट को हम लोगों ने भरपूर सपोर्ट किया है, सहयोग दिया है और अपना योगदान भी दिया है। और तीसरे भाग में होगा क्वेश्चन, क्वेश्चंस पार्टिसिपेंट्स, जो भी आपके पास सवाल होंगे आप उसे आप चाहे तो मोबाइल वगैरह में या फिर पेपर में कहीं पे लिख कर रख लीजिए। इन्फो सेशन खत्म होने के बाद, रिकॉर्डिंग स्टॉप करने के बाद आप लोगों के साथ सवालों जवाब होगा। अ, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों के सारे सवालों का मैं भरपूर और तसल्लीपूर्वक आपको जवाब दूं।
तो चलिए हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं। जैसे मैंने बताया कि पहले वाले भाग में होगा Smart World कम्युनिटी के बारे में होगा। तो चलिए Skyworld कम्युनिटी क्या है इसके बारे में भी थोड़ी जानकारी हासिल कर लेते हैं। ये जो है ये एक लार्ज अंतरराष्ट्रीय फाइनेंशियल इकोसिस्टम है जो कि एक स्पेशलाइज करता है, मतलब एक चीज में बहुत ही ज्यादा महत्व रखता है, वो है फाइनेंसिंग। फाइनेंस करने के लिए जो भी ग्रीन टेक वाले प्रोजेक्ट्स आते हैं, टेक्नोलॉजीज आते हैं, उनके साथ जुड़कर एक हिस्सेदारी लेकर उस technology को, उस प्रोडक्ट या फिर प्रोजेक्ट को हम लोग सपोर्ट करते हैं डेवलप होने में, जो कि अंतरराष्ट्रीय लेवल पे एक स्टार्टअप लेवल पे आते हैं कंपनी। जैसे कि हम लोगों ने UST को सपोर्ट करके उसे एक अच्छी खासी पहचान दिलाई है। तो living in style sky world community कहने का मतलब है हमारा एक अपने अलग जीने का अंदाज है Skyworld कम्युनिटी का। हम अपनी धुन में जीते हैं, कहने का मतलब लोगों को भूलते नहीं है, अपनी धुन में मतलब एक एक जैसी सोच रखने वाले लोगों के साथ मिलना जुलना, उठना बैठना, उनकी आर्थिक समस्याओं की परेशानी को हल करना और जिंदगी में कुछ बेहतर बनना चाहते हैं तो उसको सपोर्ट करना, वो चीज काम करते हैं हम। एक new level, new level of community, new level of partners. एक नई लेवल की कम्युनिटी है और इसमें एक नए स्तर के पार्टनर्स आपको देखने को या फिर मिलने को, मिलने का मौका मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे आप, अगर आपके पास कोई टीम है दो बंदों की या फिर दो पार्टनर्स की, दो क्लाइंट्स की, दो कस्टमर्स की, जो भी आप कह लीजिए, या फिर दो technology को सपोर्ट करने वाले सपोर्टर्स की, या फिर 20 हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं, 2000, 20,000, 2 लाख या फिर 20 लाख, जितनी भी बड़ी टीम है उसे एक छोटा सा आप एक नाम अपने दिमाग में रख लीजिए। मैं आगे आगे आपको बताता हूँ उनको कैसे हैंडल करना है, उनकी सारी परेशानियों को कैसे टैकल करना है। एसडब्ल्यूसी एक कम्युनिटी है, people united by strong ideas and meanings. कहने का मतलब है एसडब्ल्यूसी जो है वो बहुत ही एक स्ट्रांग माइंडसेट के लोगों से जुड़ा हुआ है, जिनके पास अच्छे अच्छे नए नए आइडियाज हैं जो कि बहुत ही ज्यादा मतलब रखते हैं और एक जैसी सोच रखने वाले लोगों की कम्युनिटी है। तो ये कम्युनिटी की जरूरत हमें अब क्यों है? अब इस ऐसा क्या वक्त आ गया है कि हमें कम्युनिटी के साथ जुड़कर रहना है, या फिर ये ऐसी कौन सी चीज है कम्युनिटी को, कम्युनिटी में शामिल होने के लिए कौन सी ऐसी चीज हमें प्रेरित करती है या हम किसी और को प्रेरित करने की क्षमता रखते हैं। तो यहाँ पे कुछ अलग-अलग चीजों को हम लोगों ने डिफाइन करने की कोशिश करी है। तीन ही हालांकि हम लोग आप लोगों के सामने उदाहरण के साथ देकर समझाना चाहते हैं। कम्युनिटी में या फिर समुदाय में ना होने के नतीजे क्या-क्या हो सकते हैं। डिक्रीज इन एनर्जी लेवल, जो, जो आपकी क्षमता रहती है वो क्षमता में आप घटौती देखने को मिलेगा, अ, मतलब आपको घटौती देखने को मिलेगी, या फिर बर्नआउट, बहुत जल्दी थकावट महसूस करना, या फिर अ, काम करने का मन ना करना, आल, आलस या फिर आलसीपन में बहुत जल्दी मुब्तला हो जाना। प्रॉब्लम ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन, आपकी काबिलियत बहुत ज्यादा हो सकती है, या फिर कहते हैं ना कि इंसान अगर चाहे तो वो तो सातवें आसमान तक भी पहुंच सकता है, लेकिन खैर <laughs> वो, वो कुछ सॉरी, कुछ ज्यादा ही हो जाएगा, बट एनीवेज, एक अगर मैं ग्राउंड लेवल पे बात करूँ तो आपकी जो क्षमता रहती है वो क्षमता को ना पहचान पाना, समुदाय में ना होने की ये सबसे बड़ी ये भी कमी है। दुनिया में सत्तर प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो अपने आप को ज्यादा अकेलापन महसूस करते हैं, वो समुदाय में ना होने की वजह से, कम्युनिटी से ना जुड़े रहने की वजह से। कम्युनिटी जो है वो एक ह्यूमन नीड है, जो इंसानों की एक जरूरत कह सकते हो आप। बगैर कम्युनिटी के इंसान का अकेला रहना या फिर जीना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो समुदाय में ना रहने की वजह से भी किस किस चीजों में हम लोगों के लिए हम लोग क्राइसिस देख सकते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटी और सोशल स्ट्रेटिफिकेशन हो सकता है, और उसके बाद शार्प डिक्लाइन देख सकते हैं हम, और एक मिडिल क्लास में जो है इसकी चीज आप बहुत ज्यादा देख सकते हो। समुदाय से ना जुड़े रहने की वजह से क्या होता है, ऊंच नीच बहुत ज्यादा दिखती है और एक इक्वालिटी नहीं दिखती है समुदाय में। और उसके बाद ये जो ज्यादा परेशानियाँ जो आती हैं वो मिडिल क्लास के घरानों में बहुत ज्यादा इफेक्ट करती हैं। ये आपको एक चार्ट के जरिए से यहाँ पे दिखाया गया है, दस साल के गैप में कितना इनकी चीजों पे फर्क पड़ा है, दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक। तो चलिए अब एक छोटा सा उदाहरण यहाँ पे भी देख लेते हैं, समुदाय में काम करने से क्या फर्क पड़ता है, समुदाय में काम ना करने से क्या फर्क पड़ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लोग जो है एक मैनुअल वर्क, मैनुअल लेबर्स जो है वो हाथों से काम कर रहे, मशीनों का सहारा लिया इन लोगों ने, हाथों से काम करने की वजह से उतना ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे थे। लेकिन उसके बाद यहाँ पे हेनरी फोर्ड की जो असेंबली लाइन बनी है वहाँ पे प्रोडक्शन में और कम्युनिटी में से साथ जुड़कर काम करने से ज्यादा प्रोडक्शन कर पाए थे वो लोग, उसका एक नतीजा है। जो तो आपको क्या लगता है कि रोबोटाइजेशन या फिर एक मशीनरी को ज्यादा सहयोग देने से या फिर योगदान देने से कौन सा काम या फिर कौन सा रोजगार रोजगार जल्दी खत्म हो सकता है? तो ये देखिए इकोनॉमिक क्राइसिस जैसे कि मैंने बताया था उससे पहले ये कुछ रोजगार हैं जिन पे बहुत ही जल्दी फर्क पड़ने वाला है और यहाँ पे समुदाय की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी इन लोगों के लिए या फिर ऐसे सारे सेक्टर्स में काम करने वाले लोगों के लिए। रोबोटाइजेशन और subsequent extinct of many professions. Robotisation होने की वजह से क्या है, लोगों में एक डर बना हुआ है कि यार हम रोजगार नहीं रहेगा तो हम जिएँगे कैसे, हम हमारी बच्चों का क्या होगा, हमारा क्या होगा, हमारा भविष्य क्या होगा। ये बहुत ज्यादा लोगों को परेशानी बन चुका है। तो उसमें से कुछ ऐसे काम है जो बहुत ही जल्दी यहाँ पे दुनिया में ये इन सब चीजों से रोजगार खत्म हो जाएगा, जैसे कि sellers, call centre operators, miners, aircraft pilots, accountants, couriers, cashiers, taxi drivers और गाइड्स। तो ये सारी चीजों का रोजगार अगर धीरे धीरे से खत्म हो जाएगा तो ये लोग कहाँ जाएँगे? इस सब के लिए जो है वो एक हल है, वो कम्युनिटी में रह के ही हो सकता है। और एनवायरमेंटल पे किस तरीके से क्राइसिस आ सकता है जो कि पर्यावरण या फिर वातावरण के ऊपर, यहाँ पे ओवर कंजम्पशन। ओवर कंजम्पशन क्या है, हमेशा क्या होता है, हमें कुछ चीजों की जरूरत नहीं होती है लेकिन उसको हद से ज्यादा लेके अपने पास रख लेना, या फिर जो चीज हमें एक लिमिट में इस्तेमाल करना होता है उसको one is to three level में हम लेकर घर में उन चीजों की एक जगह पे स्टोर कर लेते हैं, तो उसकी वजह से ओवर कंजम्पशन ज़्यादा होता है। और नॉन रिसाइकलेबल और अनसॉर्टेड वेस्ट, जैसे कि सूखा कचरा और गीला कचरा का जब हम बगैर सॉर्ट किए कचरे कूड़े कचरे में डाल देते हैं तो बहुत ज़्यादा परेशानी आती है। और emissions, air, land and water pollution, ये भी क्या होता है, कम्युनिटी में ना होने की वजह से, इल्म ना होने की वजह से हमें नहीं पता होता है कि किस चीज़ को कहाँ पे किस सही मात्रा में किस जगह पर फेंकना है, इस्तेमाल करना है। ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इफेक्ट करती हैं हमारे पर्यावरण पे, हवा, पानी और लोगों की जिंदगियों पे भी। तो इंफॉर्मेशन क्राइसिस, ये आज की डेट में इंफॉर्मेशन क्राइसिस इतना बड़ा सर दर्द बन गया है। ये मैं खुद भी इस चीज से जूझता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इन सब परेशानियों से ना जूझ रहे हो, या अगर जूझ रहे हो तो उसको किस तरीके से हल करना है वो मैं आपको बता दूँ। तो इंफॉर्मेशन ओवरलोड और लार्ज नंबर ऑफ अनवेरीफाइड और अनरिलायबल फैक्ट्स की वजह से क्या होता है कि हम कई बार भरोसा नहीं कर पाते हैं या फिर उसकी जांच पड़ताल ठीक से नहीं कर पाते हैं। ऐसे ज्यादातर इंफॉर्मेशन आजकल हमारे सोशल मीडिया के थ्रू हमारे फोन में, मोबाइल में, लैपटॉप, डेस्कटॉप कहीं भी ले लो, वहां पे आ जाते हैं। तो ये किस लिए महत्व है इस सब चीजों को जांचना, परखना और इंफॉर्मेशन को आगे भेजना। तो हमारी रोजाना जिंदगी में जिस तरीके से हमें इंफॉर्मेशन आती है वो रिलायबल नहीं होती है, तो उसको पहले पहचानना है कि कौन से सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन से आ रही है, कहाँ से आई है, खबर सच्ची है भी या नहीं भी। इन सारी चीजों को जांच पड़ताल करके आगे फॉरवर्ड करने में हमारी भलाई है। तो ये देखिए, यहाँ पे दो तस्वीरों के जरिए से हम लोगों ने आप लोगों को समझाने की कोशिश करी है। एक जो है यहाँ पे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आपके पास भरपूर आ रही है लेकिन आप नहीं सॉर्ट कर पा रहे हो। जैसे यहाँ पे एक बंदे को आप देख रहे हो कि परेशान है वो, और दूसरी जगह पे एक बंदा जो है उसके पास सारी अलग अलग चीजें, अलग अलग इंफॉर्मेशन एक जगह पे सॉर्ट करके रखी है, उसको पता है कि कौन से इंफॉर्मेशन को कहाँ पे भेजना है और किस समय भेजना है। तो ये देखिए, अ, कुछ नेगेटिव चीजें होती हैं हम हर, हर किसी की जिंदगी में, तो उसको किस तरीके से अपनी जिंदगी से पीछा छुड़ा सकते हैं वो यहाँ पे अ, मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो ये अ, किस तरीके से हम उस चीज को अ, अपनी जिंदगी से बाहर निकाल फेंक सकते हैं या फिर अ, उस चीज से हम जिन- अ, पीछा छुड़ा सकते हैं। Who are you and what you do. जैसे कि आप सबसे पहले आपको अपने आप को पहचानना पड़ेगा कि मैं कौन हूं और मैं क्या करता हूं। उसके बाद आपका एक और स्टेज आएगा कि आपके एक अनयूजुअल फैक्ट क्या है आपके बारे में, उस चीज को पहचानने की ज्यादा जरूरत है। तो सिंसियर कम्युनिकेशन जो है इज इक्वल्स टू यूनिफिकेशन, ये मैं अपनी पर्सनल निजी जिंदगी में भी इस्तेमाल करता हूं और मैं लोगों को भी इस चीज की तरगीब देता हूं कि अच्छी और सच्ची इंफॉर्मेशन को आप भी अपनी जिंदगी में लाइए और साथ ही साथ आपके आस पड़ोस वाले लोगों को भी अच्छी और सच्ची इंफॉर्मेशन देने की भरपूर कोशिश कीजिए, क्योंकि इसकी वजह से आप ना ही सिर्फ आपकी जिंदगी, आपके आने वाले नस्लों की जिंदगी भी बेहतर बन सकती है।
और जहाँ पे आप लोग जिंदगी गुजार रहे हो, रोजाना जिंदगी, वहाँ पे भी आपके आस पड़ोस के लोग भी आपके साथ बहुत ही अच्छे खासे ताल्लुकात बनाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। future हमारे सामने ऑलरेडी है, हम हमारा भविष्य ऑलरेडी हमारे सामने है, लेकिन हम उसको किस तरीके से, किस नजरिए से देखते हैं या फिर किस तरीके से उसको अपनाते हैं, ये हमारे ऊपर निर्भर करता है। हमारा जो मेन एक पॉजिटिव ट्रेंड जो है अब आने वाले कुछ दिनों में, वो है यूनिफिकेशन। जब तक आप इकट्ठा होकर किसी भी चीज के लिए अच्छी चीज की तरफ या फिर अच्छे कामों की तरफ इकट्ठा होकर काम नहीं करेंगे तो आपका भविष्य भी एक अच्छे रिजल्ट्स तक नहीं पहुँच पाएगा। तो Skyworld कम्युनिटी का जो हमारा मेन गोल है वो है डेवलपमेंट, लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाना। हम एक ऐसा एक सिंगल प्लेटफॉर्म है जहाँ पे भरोसेमंद लोग और एक जैसी सोच रखने वाले लोगों को ट्रेनिंग के जरिए से उनको इकट्ठा करना और साथ ही साथ एक कम्युनिटी बनाना, समुदाय बनाना, जहाँ पे लोग अपनी निजी जिंदगी को बेहतर बनाने की पूरी पूरी कोशिश करें और साथ ही साथ एक ऐसा वातावरण बना पाए जहाँ पे उनको अगर आर्थिक समस्याओं से भी गुजरना पड़े तो उसको हम सब लोग एक साथ मिलकर किस तरीके से उसकी आर्थिक समस्या को हम हल कर सकते हैं, ये इस चीज के लिए ये प्लेटफॉर्म बनाया गया है। हमारा गोल भी यही है। तो एस डब्ल्यू सी कम्युनिटी जो है ये बहुत ही ज्यादा पोटेंशियल रखने वाला प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे एक पार्टनर जो है वो छह नए पार्टनर्स को अट्रैक्ट करने की क्षमता क्षमता रखता है, मतलब अपने तौर आकर्षित करने की क्षमता रखता है। और हमारे पास अभी आ, अच्छा इसमें आ, और पचास हजार लोगों का इजाफा हो चुका है। अभी इस प्लेटफॉर्म में जो है छह लाख पचास हजार पार्टनर्स इस प्लेटफॉर्म से जुड़ चुके हैं Skyworld कम्युनिटी से, और एक सौ बयासी कंट्रीज में मौजूद है और 25 भाषाओं में भी ये प्लेटफॉर्म आपके पास मौजूद है। तो Skyworld कम्युनिटी के पास क्या-क्या कंडीशंस है हमारी निजी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए? तो इसका जवाब है कि हमारे पास वो सारे साधन मौजूद हैं जो कि आपकी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं और आपके आने वाली पीढ़ियों की जिंदगी को भी बेहतर बना सकते हैं। जैसे कि उदाहरण पर एक अच्छा वातावरण और एक जैसी सोच रखने वाले लोग, रीजनल चैट रूम, उसके बाद हमारे पास सोशल मीडिया के चैनल्स हैं जो कि प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं, टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, youtube भी मौजूद है, जहां पे तजुर्बेदार लोग वहां पे मौजूद हैं, एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, जो कि नए स्तर पे आने वाले लोगों को अच्छे तरीके से ट्रेन कर पाएंगे, उनको समझा पाएंगे कि एक प्लेटफॉर्म क्या है, यहाँ पे किस तरीके का काम होता है, कैसे लोगों से आपसे मिलने का मौका मिलेगा। और साथ ही साथ एक अनोखा और सुनहरा मौका भी यहाँ पे मिलेगा, जो कि आप कंपनी के जो भी नए न्यूज अपडेट्स या फिर जो भी आएंगे आपको सबसे पहले तौर पर ऑफिशियल तौर पर आपको इस पे अपडेट का, अ, लेने का मौका मिलेगा।
ये देखिए यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया कि पर्सनल और प्रोफेशनल डेवलपमेंट का मौका मिलेगा, आपकी निजी और आपकी रोजगार वाली जिंदगी को भी बेहतर बना सकते हैं। साथ ही साथ रेगुलर हमारे पास यूजफुल ब्रॉडकास्ट वगैरह आते रहते हैं टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और बाकी अन्य सोशल मीडिया चैनल्स पे भी। और जूम पे हर पंद्रह दिन में मैं और हमारे हिंदुस्तान के एक और पार्टनर हैं जो कि कम्युनिटी मैनेजर भी हैं, मिस पारुल शर्मा, वो आपको हर पंद्रह दिन में एक बार अंग्रेजी में, मैं हर पंद्रह दिन में एक बार आप लोगों के सामने अपडेट्स लेकर हिंदी में आता हूँ। साथ ही साथ हमारे इंटरनेशनल डिपार्टमेंट से भी बहुत ज्यादा अपडेट्स आते रहते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे। और यहाँ पे साथ ही साथ आप अपनी नॉलेज को शेयर करने के अलावा अलावा सॉरी नॉलेज को शेयर करने के अलावा आप सामने वाले एक्सपर्ट से भी अपने एक्सपीरियंस को, तजुर्बों को हासिल कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे आने का एक और फायदा क्या है, यहाँ पे किस तरीके के इवेंट्स में आपको भागीदारी बनने का मौका मिलेगा। सॉरी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आप लोगों को ट्रैवल करने का मौका मिलेगा, फोरम्स में शामिल होने का मौका मिलेगा, कॉन्फ्रेंसेस में शामिल होने का मौका मिलेगा, ट्रिप्स जाने का मौका मिलेगा। आप किसी को प्रेरित कर सकते हो या फिर आप किसी और से प्रेरित हो सकते हो, सीखना और सिखाने का मौका मिलेगा और उसके बाद और भी फर्दर ऐसे डेवलपमेंट्स करने के आपकी जिंदगी में आपको मौका मिलेगा। और कुछ मेजर रीजनल इवेंट्स होते हैं जहां पे आप अपनी स्किल्स को डेवलप कर सकते हो, आप वहां पे भागीदारी बनकर नए नए लेवल्स को आप अचीव कर सकते हो। लोकल लेवल पे क्या क्या कर सकते हैं, business breakfast, marathon, environmental actions, और उसके बाद आप अपने तजुर्बे दूसरों के पास शेयर कर सकते हो, दूसरों के तजुर्बे आप ले सकते हो, कुछ नया सीखने को मिलेगा, सिखाने को मिलेगा। और इसके बाद म्यूचुअल कंट्रीब्यूशन, म्यूचुअल कंट्रीब्यूशन ज्यादातर क्या होता है लोकल में, आपके आस पड़ोस में अगर कोई आर्थिक समस्या से जूझ रहा है या फिर कोई बीमारी से जूझ रहा है, किसी तरीके से किसी तरीके की तकलीफ से वो गुजर रहा है, तो आप उसकी मदद कर सकते हो। हो सकता है उसके बदले में आपकी जिंदगी में भी ऐसा कोई मौका, ऐसा कोई सिचुएशन आ जाए तो वो आप लोगों के लिए भी खड़े हो। उसके बाद लाइफस्टाइल इवेंट्स जो है यहाँ पे पास टाइम कर सकते हो या फिर आप अपने इमोशंस को शेयर कर सकते हो। और इमोशन ब्रेकडाउन बहुत लोग हो जाते हैं, प्यार ना मिलने की वजह से, घर में मियाँ बीवी के झगड़े की वजह से, आस पड़ोस में झगड़े की वजह से, कई बार छोटी छोटी बातों पे हो जाते हैं, तो ऐसे इमोशन से कुछ लोग उभर नहीं पाते। तो वैसे इमोशन इमोशनल ब्रेकडाउन्स के लिए भी ये प्लेटफॉर्म सही है कि आप जल्दी उभर सकते हो यहाँ से इन सब चीजों से। तो आप लोगों में से कौन ऐसे तैयार हैं कि जो हमारे पास कुछ आने वाले जो रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उसके लिए तैयार हैं, जो कि उसकी जिम्मेदारी लेने के काबिल बन सकते हैं या फिर बने हैं या फिर आपको बना सकते हैं हम लोग? और आप हमें बताइए कि ये वाले रोल्स आपकी जिंदगी में क्या बदलाव ला सकते हैं।
तो ये है वो कुछ रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो कि अगर आप बनना चाहते हैं तो आपके पास पूरा पूरा भरपूर मौका है और ये आपके दरवाजे पर आ रहा है ये सारे रोजगार का अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी लेके। तो यहाँ से सबसे पहली बात है, आप अपने खुद की निजी जिंदगी के साथ साथ आप अपनी रोजगार जिंदगी में भी चीजों को बेहतर कर सकते हैं। तो हमारे पास कुछ यहाँ पे पोजीशंस मौजूद हैं। Speaker, mentor, community manager in the city और कंट्री। कम्युनिटी मैनेजर या तो आप अपने एक राज्य लेवल पे बन सकते हो या फिर पूरी कंट्री के लेवल पे भी आप बन सकते हो, या फिर इवेंट ऑर्गेनाइजर। तो यहाँ पे कुछ चीजें हैं जो कि नियर future में इंप्लीमेंट होंगी, कुछ चीजें इंप्लीमेंट हो चुकी हैं और कुछ इंप्लीमेंट होने वाली हैं। चैटबॉट हमारे पास ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो चुका है जहाँ पे आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी Skyworld कम्युनिटी के रिलेटेड, प्रोजेक्ट के रिलेटेड, और एसडब्ल्यूसी के बारे में अपडेट का जो प्लेटफॉर्म है, बिजनेस नेटवर्किंग एक्सपीरियंस और शेयर करने के साथ साथ पार्टिसिपेशन कैसे करते हैं वो, और एक गेमिंग सिस्टम भी एक ऑलरेडी बन चुका है, उसको अभी तक ज़्यादातर ये नहीं किया है, ये अभी भी अंडर ट्रायल में है, ये बहुत ही जल्दी लॉन्च हो जाएगा। और उसके बाद ऑफलाइन डेस्कटॉप गेम्स खेल के आप पॉइंट्स वगैरह को एक्यूमुलेट कर सकते हो। वो पॉइंट्स को एक और हमारा प्लेटफॉर्म है, वहां पे जाके आप इस्तेमाल करके वहां से कोर्सेस वगैरह आप उसमें हासिल कर सकते हो। उसके बारे में अभी बात करूंगा मैं। ये है हमारा Smart World कम्युनिटी, उसको भी एस डब्ल्यू सी के नाम से ही जाना जाएगा। फर्क क्या है, इससे पहले जो क्रिएट किया था वो Skyworld कम्युनिटी था और ये है smart world community. Smart world community जो है एक आईटी स्टैंड अलोन प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको कोर्सेस वगैरह मिले, मिलेंगे, जिसमें आपको बिजनेस के साथ साथ आप पर्सनल डेवलपमेंट के कोर्सेज भी ले सकते हैं और एक तरीके का इकोसिस्टम है। और यहाँ पे इंप्रूविंग योर प्रोफेशनल स्किल्स और कॉम्पिटेंसीज, कहने का मतलब है आप अपनी जिंदगी में कुछ ऐसे चैलेंजेस आते हैं रोज, जैसे कि रोजगार वाली जिंदगी में या फिर अपने पर्सनल निजी जिंदगी में, तो उन चैलेंजेस को आप कैसे ओवरकम कर सकते हो, किस तरीके से उन चैलेंजेस का आप सोल्यूशन ला सकते हो अपनी जिंदगी में, बिगाड़ने के बजाय उसको किस तरीके से आप सुधार सकते हो, सारी चीजों का कोर्स हमारे पास मौजूद है। तो ये छोटा सा सवाल है, raise your hand those who have their own team. जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपके पास दो लोग या फिर बीस लोग, दो सौ, दो हजार, दो लाख, जितनी भी बड़ी टीम है, है आप इसमें यहाँ चैट में साइन के जरिए से, इमोजी के जरिए से आप अपना हैंड उठा सकते हैं। मैं आपको बताऊं किस तरीके से उन टीम्स को हैंडल करना है। जिसके पास दस, सौ, पाँच सौ या फिर हजार लोगों की टीम मौजूद है, उन लोगों वो लोग आराम से सुन सकते हैं किस तरीके से उनको टैकल करना है। तो इतनी बड़ी टीम को, चाहे दस लोग हो चाहे फिर या फिर हजार लोग हो, उन सब लोगों को इकट्ठा करने में और उन सब लोगों को समझाने में, उनको तैयार करने में कितना ज्यादा वक्त लगता है और कितनी ज्यादा मेहनत लगती है, तो उन सब चीजों को कैसे कट डाउन कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो हर नया पार्टनर जब भी ग्रुप में आता है या फिर एक कम्युनिटी से ज्वाइन होता है तो उसके पास बहुत सारे सवाल होते हैं कि उनको एक सपोर्ट की जरूरत होती है, इंफॉर्मेशन की जरूरत होती है और एक्सप्लेनेशन और केयर की जरूरत होती है।
और एक सर्टन पॉइंट जब आता है तो उनके इतने सारे सवाल होते हैं कि मुझे लिंक कहाँ से मिलेगी, तो मैं अपने पर्सनल अकाउंट को किस तरीके से इस्तेमाल करूँ, मुझे जवाब क्यों नहीं मिलता। कई बार होता है वो सवाल पूछते हैं तो जवाब नहीं बता दे पाते हैं, तो उसकी वजह मैं आपको बताऊँगा तो आने वाले स्लाइड्स में। मुझे चैट रूम नहीं मिल पा रहा है और मेरे डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं, मुझे इंस्टॉलमेंट प्लान चाहिए वगैरह वगैरह। तो इतने सारे सवाल सुनने के बाद ये आपकी हालत ऐसी रहती है कि इतने सारे सवाल मैं कैसे जवाब दूँ। तो उसके लिए हम लोग एक प्लेटफॉर्म लेकर आए हैं। तो कितने क्लाइंट्स, कितने पार्टनर्स आप इस प्लेटफॉर्म में लेकर आ सकते हो एक महीने में, तो वो भी एक छोटा सा सवाल है। तो उसके लिए जवाब ये है कि अगर टीम 10, 20, 30 की जगह 100 नहीं हजारों की संख्या में अगर बढ़ने लग जाए तो उसको आप किस तरीके से हैंडल करोगे। तो आराम से रिलैक्स होके बैठिए, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से हैंडल करना है और कैसे हैंडल करना है। तो ये देखिए, आप किस तरीके से लोगों को ट्रेन करोगे बगैर वक्त अपना बर्बाद किए और ज्यादा मेहनत ना लगाए, और उसके साथ ही साथ एक अच्छा सा रिजल्ट आप कैसे जनरेट कर सकते हो कंटिन्यूसली, जो कि बहुत ही लंबे समय तक चल सकता है। तो मैंने अ, कुछ स्लाइड्स बनाए हैं और वो यहाँ पे आपको मिल जाएँगे Smart World कम्युनिटी में। ये कुछ हमारा वेलकम जो विंडो है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये Smart World कम्युनिटी में कुछ कोर्सेज भी मौजूद है, उस कोर्स के जरिए से भी आप अ, जान सकते हो कि कैसे टीम को हैंडल करना है या फिर किस तरीके के सवालों का हम किस तरीके से जवाब देना है। मैं भी बताऊँगा आने वाले स्लाइड्स में, ये आपको सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ मैं। तो ये प्लेटफॉर्म इसीलिए क्रिएट किया गया है कि यहाँ पे आने वाले लोगों को फैसिलिट किया फैसिलिटेट किया जाए और साथ ही साथ कुछ चीजों को, कुछ कोर्सेस को ऑटोमेट करके छोड़ दिया है ताकि जो भी नए पार्टनर्स आएँगे उनको इसका जवाब मिले और साथ ही साथ उसके बाद जब इन सब चीजों को इम्प्लीमेंट करेंगे अपनी निजी, निजी जिंदगी में तो उसका रिजल्ट भी उनको अच्छे तरीके से मिले। तो यहाँ पे देखिए, जब आपकी टीम बढ़ेगी तो वहाँ पे सही लोगों का मौजूद रहना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है और उन सही लोगों के पास सही, सच्ची और अच्छी इंफॉर्मेशन होने का अ, होना भी बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसके लिए जब तक आप लोग नहीं सीखोगे, आप लोगों के पास सच्ची और अच्छी इंफॉर्मेशन नहीं रहेगी, तो आप सही लोगों को नहीं चुन पाओगे और उन तक सही इंफॉर्मेशन नहीं दे पाओगे। ये देखिए, आप लोगों को सिखा सकते हो किस तरीके से काम करना है, उनको एक तरीके से आप प्रोग्राम कर सकते हो कि टीम कैसे काम करनी है, किस तरीके से लोगों को एक लाइक माइंडेड बनाना है और उसके साथ इफेक्टिवली काम करना है। अ, जो बेहतर से बेहतर लोग आपके स्ट्रक्चर में या फिर आपकी टीम में मौजूद होंगे उनको बेहतर से बेहतर तरीके से आप कम्युनिकेट कर पाओगे, ट्रेन कर पाओगे। उसके बाद जितने अच्छे तरीके से आप डेवलप हो जाओगे उतनी अच्छे तरीके से आपकी टीम भी डेवलप होगी, कम्युनिटी भी डेवलप होगी और उसके बाद आप एक रीजनल लेवल पे अच्छे से अच्छा रिजल्ट हासिल कर पाओगे।
तो उसके लिए क्या चाहिए? दो चीजों की जरूरत होती है हमेशा। एक होता है आपका कॉन्फिडेंस और दूसरा आपकी नॉलेज, इल्म, विद्या। अगर आपके पास नॉलेज है, अगर आपके पास कॉन्फिडेंस है, तो आपकी टीम जो है धीरे धीरे से बढ़ेगी लेकिन स्ट्रांग बनेगी। ये आ, ये मेरा अपना निजी तजुर्बा है जो मैं आप लोगों के सामने शेयर कर रहा हूँ। जैसे कि मैंने बताया कि मैंने क्लाइंट के तौर पे शुरुआत करी थी, मेरे पास मुश्किल से मुश्किल दो या तीन लोग थे। आज मेरे डाउनलाइन में कम से कम सौ लोग मौजूद हैं। इसके लिए कम से कम दो ढाई साल लगे मुझे, पूरी मेहनत लगी है इसमें। जब तक मैंने इंफॉर्मेशन हासिल नहीं करी, जब तक मैंने इस technology के बारे में नहीं समझा, इसकी प्रोज एंड कॉन्स को नहीं समझा, मैंने लोगों को प्रोपोगेट करना शुरू नहीं किया, मुझे थोड़ा सा वक्त लगा। लेकिन जब मेरे पास वो कॉन्फिडेंस आ गया, मैंने वो नॉलेज हासिल कर ली, तो आज मेरे पास दो ढाई साल में सौ लोगों की टीम मौजूद है। अगर मेरे पास नॉलेज नहीं होती तो मैं इन इतनी बड़ी टीम को नहीं बना पाता दो साल में। कई बार होता है कि बगैर नॉलेज के भी आप टीम बना सकते हो। <laughs> मन घड़त कहानियाँ सुना के, पैसे का लालच दे के, दूसरे किसी बंदे की कॉन्फिडेंस या फिर उसकी नॉलेज आप थोड़ा सा एड ऑन करके उसमें कर सकते, टीम बहुत बड़ी बना सकते हो। साल भर में आप सौ लोग क्या हजार एक लाख लोग भी जमा कर सकते हो। लेकिन उसके बाद जब टीम बिखरेगी और आपके नाम और आपकी इज्जत जो तार तार होगी उसको जोड़ने के लिए आपका एक जन्म कम पड़ जाएगा। ये मेरा पर्सनल तजुर्बा है। तो यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैंने बता रहा था Skyworld कम्युनिटी और Smart World कम्युनिटी के बारे में जब तक आप नॉलेज हासिल नहीं करोगे तो आपको प्रोपोगेट करना मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए on how well you conceive the first person, जब आप एक पहले बंदे को अच्छे तरीके से आपकी इंफॉर्मेशन आप पास कर पाओगे, उसी तरीके से वो अपने डाउनलाइन पे काम करता चला जाएगा। उसके बाद उसकी भी ग्रोथ होगी, आपकी भी ग्रोथ होगी। तो यहाँ पे देखिए एसडब्ल्यूसी का एक छोटा सा यहाँ पे एक सेंट्रल केंद्र बिंदु आप देख सकते हो, उसमें तीन लोग जो है थोड़ा सा डार्क ब्लू में दिखाया गया है, ये थोड़े से नॉलेजेबल लोग हैं, तो इनसे और तीन लोग जुड़े हैं। तो ये इसी तरीके से आपका सही और अच्छी, सच्ची और अच्छी इंफॉर्मेशन होने के बाद लोग आपसे जुड़ते जाएँगे और उसको प्रोपेगेट भी करेंगे, वो भी अपनी जिंदगी को बेहतर बनाएँगे, आप भी अपनी जिंदगी को बेहतर बनाओगे और अल्टीमेटली प्लेटफॉर्म भी अच्छा परफॉर्म करने लगेगा। तो हजार लोगों को किस तरीके से प्लेटफॉर्म सॉरी ट्रेन करना है या फिर प्लेटफॉर्म पे लाना है, उसके बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी हासिल कर लेंगे। एक वर्किंग सिस्टम दीजिए हमेशा। आ, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देकर समझाता हूँ। अगर आप समझ लीजिए एक फैमिली है जिसमें दो बच्चे और मियाँ बीवी हैं। अगर घर का family head of the family, जैसे कि बाप या फिर हस्बैंड, उसको अगर घर किस तरीके से चलाना है, किस तरीके से उसको राइट डायरेक्शन में गाइड करना है, अगर उसको नहीं पता है तो बीवी अपनी मनमानी करेगी, बच्चे अपनी मनमानी करेंगे। तो उसके बाद अल्टीमेटली आप किसी पे भी पकड़ नहीं बना पाओगे। इसीलिए एक वर्किंग सिस्टम होना जरूरी है। सुबह एक पर्टिकुलर टाइम पे नाश्ता होना है, दोपहर में एक पर्टिकुलर टाइम पे नाश्ता होना है, और रात में एक पर्टिकुलर टाइम पे डिनर होना है, और बाकी उनका स्कूलिंग वूलिंग जो भी है। जब आप वर्किंग सिस्टम नहीं बनाओगे तो ना बच्चे आपके काबू में रहेंगे, ना ही बीवी आपके काबू में रहेगी। <laughs> तो एक छोटा सा एग्जांपल देके मैंने इसीलिए समझाया आपको, एक फैमिली बहुत जल्दी समझ में आती है हम इंडियंस को, फैमिली रूट्स <laughs> और फैमिली एग्जांपल्स। तो क्या ज्यादा प्रॉफिटेबल है, दस लोगों के पीछे ज्यादा वक्त लगाना और मेहनत करना और हमारी इनकम बहुत ही थोड़ी सी हो, वो बात ज्यादा बेहतर है, या फिर हजार लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लेकर आना, कम वक्त पे लेकर आना और अच्छा खासा पैसा कमाना और उसके बाद अपनी जिंदगी को बेहतर बनाना और अपने आस पड़ोस के लोगों की भी जिंदगी को बेहतर बनाना, कौन सी चीज ज्यादा प्रॉफिटेबल है? तो ये देखिए, greater outcome with less effort. हमेशा कहता हूं कि काम करो, मेहनत भी करो, स्मार्ट वर्क भी करो, लेकिन अच्छे तरीके से करो। एक सर्टन पॉइंट पे क्या होता है, जब आप हजार लोगों को मैनेज करना सीख जाते हो तो उसके बाद आपको एक ख्वाहिश पैदा होती है कि मुझे ग्लोबल लेवल पे एक स्ट्रैटेजिक टास्क को अपनाना है और मेरी टीम को बढ़ाना है। तो वही चीज यहाँ पे हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं इस प्लेटफॉर्म के जरिए से। तो ये प्लेटफॉर्म क्या है? ये एक ट्रेनिंग और अडेप्टेशन प्लेटफॉर्म है, Smart World कम्युनिटी के नाम से जाना जाता है। एक stand alone IT product designed platform है। आईटी मतलब वैसा वाला आईटी नहीं है, कहने का मतलब इसमें कोर्सेस वगैरह मिलते हैं, क्योंकि आजकल ऑनलाइन कोर्सेस वगैरह चीजों को आईटी प्लेटफॉर्म ही कहा जाता है। और facilitating of the facilitating the work of leaders और क्यूरेटर्स। यहाँ पे क्या है, जितने भी लीडर्स हैं, जो कि जैसे कि मैं अभी लीडर पोजीशन पे हूँ, लीडर और क्यूरेटर्स को फैसिलिटेट किया जाता है और साथ ही साथ उनको समझाया जाता है कि आप अपनी टीम को किस तरीके से बड़ा कर सकते हैं, किस तरीके से उनकी मदद कर सकते हैं, टीम के लोगों की उनको क्या मदद की जरूरत हो सकती है, वगैरह वगैरह। और यहाँ पे ट्रेनिंग जो है, पार्टनर्स जो नए नए पार्टनर्स आते हैं उनको अच्छे से ट्रेन किया जाता है, उनको एक्सेलरेट किया जाता है, उनकी क्षमता को और थोड़ा सा बढ़ावा दिया जाता है। और यहाँ पे जो है effective development of experience partners, कुछ एक्सपीरियंस पार्टनर्स हैं जिनमें मैं भी शामिल हूँ। तो हम लोग आपको सिखाएंगे कि किस तरीके से टीम को हैंडल कर सकते हैं और साथ ही साथ उसको किस तरीके से डेवलप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हमारे पास एक बिजनेस मॉडल भी मौजूद के कोर्सेज भी मौजूद है, जहाँ पे आपको एक रैपिड ग्रोथ करने का मौका मिलेगा। तो ये प्लेटफॉर्म किस तरीके से आपको मदद करेगा आपका सफर शुरू करने में। सबसे पहले तो आपको getting to know the platform, जैसे कि मैं अभी तक ये सारी जानकारी आपको ये प्लेटफॉर्म के बारे में ही दे रहा हूँ ताकि आप अच्छे तरीके से समझ जाएं यहाँ पे आपके आ, आपके लिए फायदा क्या है, नुकसान क्या है, वो आप आराम से समझ ही सकते हो। प्लेटफॉर्म के बारे में जान लेना और उसके बाद बेसिक स्टेज क्या होता है, basic training about the company and the product. ये हमेशा देखिए, आप कहीं भी जाइए, अभी भी आप किसी ना किसी तरीके से एक कुछ ना कुछ कारखाने या फिर कंपनी में आप जुड़े हुए होंगे, तो वहां पे ज्वाइन करते ही आपको सबसे पहले कंपनी के बारे में या फिर कंपनी के मालिक के बारे में, क्या प्रोडक्ट बनाते हैं, कितने में हमारा माल बिकता है, किस लोगों को हमारे टारगेटेड कस्टमर्स है वगैरह, ये सारी चीज दी जाती है। तो उसी तरीके से हम लोगों ने आप लोगों के सामने ऑलरेडी बहुत सारी डिटेल्स दे दी है इसके बारे में। तो first investment attracting new partners, जैसे कि मैंने बताया कि Skyworld कम्युनिटी और Smart World कम्युनिटी दोनों अलग अलग प्लेटफॉर्म है, लेकिन नाम देखने में एक ही तरीके से दिखता है। तो यहाँ पे ट्रेनिंग हासिल करने के बाद आप किस तरीके से क्लाइंट्स को अप्रोच कर सकते हो, पार्टनर्स को अप्रोच कर सकते हो इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए, और उनको भी इसका फायदा आ, किस तरीके से पहुंचेगा ये समझाने का भी आपको मौका मिलेगा। उसके बाद जो है सेल्स की ट्रेनिंग आपको दी जाएगी। सेल्स किस तरीके से देखते करते हैं वो उसका ट्रेनिंग का भी इसमें कोर्सेज वगैरह मौजूद है। सेल्स देखिए ये हमारी जिंदगी का अटूट हिस्सा है, वो चाहे कोई ऑफिस का एक चपरासी हो या फिर कंपनी का कोई सीईओ, जब कस्टमर सामने से सवाल कर ले तो उसको समझाना जरूरी हो जाता है, चाहे वो कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर ही क्यों ना हो, चाहे वो कंपनी का मालिक क्यों ना हो, अगर कस्टमर आके सवाल कर ले तो उसको जवाब देना जरूरी हो जाता है या फिर उसको बिक्री करना जरूरी हो जाता है। सेल्स की ट्रेनिंग वो दे दी जाती है। और स्टेज टू में क्या है हमारे पास, यहाँ पे एडवांस स्टेज है, जहाँ पे आपको टीम को किस तरीके से बढ़ाना है, उसको कैसे मैनेज करना है, उसका मौका आपको सॉरी उसके बारे में यहाँ पे आ, सिखाया जाएगा। उसके बाद सेम इन्वेस्टमेंट है और उसके बाद सेल्स और एडवांस यूनिट। सेल्स के बाद भी आता है, कुछ आते हैं, कई बार होता है वैल्यू फॉर money कस्टमर्स आते हैं, उसके बाद सेमी लग्जरी कस्टमर्स आते हैं, उसके बाद धीरे धीरे से sorry value for money, premium customers, उसके बाद सेमी लग्जरी, उसके बाद लग्जरी कस्टमर्स आते हैं। उन लोगों को किस तरीके से टैकल करना है, हैंडल करना है, उन चीजों के बारे में भी यहाँ पे सिखाया जाएगा। तो ये प्लेटफॉर्म किस तरीके से हमारे लिए मददगार साबित है उसके बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। ये प्लेटफॉर्म जो है आपको ज्यादा से ज्यादा वक्त अपने घर या फिर अपने लिए इस्तेमाल करने का मौका मिलेगा इस प्लेटफॉर्म में ज्वाइन करने के जरिए से। और साथ ही साथ ग्लोबल स्तर पे, मतलब दुनियावी स्तर पे आप किस तरीके से नए नए चैलेंजेस को आप एक्सेप्ट कर पाते हो, उसकी उस उन प्रॉब्लम्स का रेजोल्यूशन आप निकाल पाते हो, उसके बारे में सिखाया जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे ट्रेनिंग्स को ऑटोमेट और प्रोसेस में डाला जाएगा, जो कि एक आपकी टीम के मेंबर्स के लिए बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगी। उसके बाद एक्सपीरियंस पार्टनर्स जो है यहाँ पे नए कोर्सेज को जान सकते हैं, मिल सकता है। और उसके बाद हायर लेवल के बिजनेस मॉडल के कोर्सेज भी यहाँ पे मौजूद हैं। कुछ और चीजें हैं उसके बारे में हम और थोड़ी देर में बात करेंगे। तो ये प्लेटफॉर्म कितने भाषाओं में उपलब्ध है? ये हाल फिलहाल के लिए पांच अलग अलग भाषाओं में उपलब्ध है। English, Spanish, Vietnamese, Kyrgyzstan, Russian. French जो है बहुत ही जल्द आने वाला है।
तो आपकी ट्रेनिंग कैसी रही इसके बारे में जान लेते हैं। तो how does the training go, मैं कहने का मतलब है रजिस्ट्रेशन इसमें एस डब्ल्यू सी में किस तरीके से हम लोग रजिस्टर करते हैं और पार्टनर को किस तरीके से रिटेन करते हैं वो हम लोगों ने जानना सीखा। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन के बाद अडाप्ट कैसे करते हैं और प्लेटफॉर्म पे ट्रेनिंग किस किस तरीके की मिलेगी। उसके बाद ट्रेनिंग आप अपने समय पर अपनी जगह पर कहीं भी किसी भी वक्त आप हासिल कर सकते हो, चाहे वो डेस्कटॉप, टैबलेट, फोन या फिर आप लैपटॉप के जरिए से अपने हिसाब से आप इन कोर्सेज को कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद अकम्पनीमेंट विद द मेंटोर, यहाँ पे ये सबसे ज्यादा एक अहम चीज है कि आपका होमवर्क चेक किया जाएगा जब भी आप कोर्स लोगे, और उसके बाद आपके हर सवालों का जवाब दिया जाएगा। तो हमारी Smart World कम्युनिटी का जो एक मिशन है वो है कि दुनिया की जितनी आप जितनी भी आबादी है, आ, मेरे ख्याल से साढ़े सात खरब लोग मौजूद हैं, सेवन पॉइंट फाइव बिलियन लोग रहते हैं हमारी धरती पर। तो उसमें से अगर दस परसेंट भी ले लें तो ऐसे दस पर दस प्रतिशत लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाना और आर्थिक लेवल पे उनको इंडिपेंडेंट रखना, ये हमारा मिशन है। तो एक और चीज है, डेलीगेट करने के साथ साथ हम न्यू कमर्स को ट्रेन किस तरीके से करेंगे वो ऑटोमेट करके छोड़ देंगे हम लोग कोर्स, और जो भी नए पार्टनर्स आएंगे, बिल्कुल ही नवजात पार्टनर्स आएंगे, उनके लिए ट्रेनिंग बहुत ही आसान हम लोगों ने करके छोड़ दिया है। तो बेसिक ट्रेनिंग जो है ये हमेशा कंपनी और उसके प्रोडक्ट के बारे में जानना हो, जो भी नए नए पार्टनर्स आते हैं उनको ये बेसिक ट्रेनिंग बहुत ज्यादा जरूरी होती है। तो आप रजिस्टर किस तरीके से कर सकते हो, अगर आप Skyworld कम्युनिटी के पार्टनर ऑलरेडी हैं या फिर आप को ओनर हैं, इन्वेस्टर हैं, जो भी आपने टाइटल हासिल किया है, तो आपको पता होगा ये वो सारे लॉगिन क्रेडेंशियल्स जो है आप Smart World कम्युनिटी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर नहीं तो आप अलग से इस वेबसाइट पे जाके आप अपना लॉगिन क्रेडेंशियल्स क्रिएट कर सकते हो। तो स्ट्रीम स्टार्ट एवरी मंथ, हम Smart World कम्युनिटी में जो है हर महीना कुछ ना कुछ एक नया कोर्स एड ऑन होता रहता है। तो हर स्ट्रीम के साथ जो भी वहां पे लोगों ने पार्टिसिपेट करके वहां पे कोर्सेज वगैरह लिए हैं उनके लिए एक वहां पे आ, क्या कह सकते हैं, एक ट्रैकर उनसे जुड़ जाता है। जैसे कि मैंने कहा कि उनका होमवर्क चेक होता है, उनको किसी भी तरीके की परेशानी आती है, सवाल होते हैं, उनको जवाब देने का जवाब देने के लिए एक ट्रैकर मौजूद रहता है। They will have to understand and training the and the platform. वो आपकी इस इस तरीके से मदद करेंगे, प्लेटफॉर्म को समझने में मदद करेंगे, और साथ ही साथ जो भी ट्रेनिंग आपने ली है उस ट्रेनिंग को पूरे करने में उस प्लेटफॉर्म पे वो हमेशा आपसे जुड़े रहेंगे। तो हम नए पार्टनर्स को आप लोगों के लिए ट्रेन करेंगे ताकि आपकी टीम और भी अच्छे तरीके से काम करे, आपका स्ट्रक्चर बढ़ता रहे।
ये देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ कि जैसे जैसे आपकी टीम बढ़ती जाती रहती है तो उसी तरीके से आप अपना करियर भी बेहतर बना सकते हो और साथ ही साथ उनका करियर भी बेहतर बना सकते हो। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको सीखना जरूरी होता है। तो यहाँ पे अभी हाल फिलहाल के लिए हमारे पास दो ऐसे पोजीशंस मौजूद हैं जो कि रोजगार देगा आपको। एक है स्पीकर और दूसरा है ट्रैकर। स्पीकर का काम यह है कि जिस किसी भी टॉपिक पर आपने एक्सपर्टीज हासिल करी है, महारत हासिल करी है, तो उसके बारे में आप बात कर सकते हो। जैसे कि मेरी महारत जो है वो technology को समझना, जानना और समझाने में है, तो इसीलिए मैंने स्पीकर का रोल चूज किया था इसमें। तो आज आप लोगों के सामने मैं स्पीकर बन के बैठा हूँ और मुझे बहुत खुशी है कि मैं इस प्लेटफॉर्म से जुड़ा हूँ। और अगर आप स्पीकर नहीं, उतना कॉन्फिडेंस नहीं है, आप कैमरा को फेस नहीं कर पाते हो, कैमरा को देख के आप घबराहट होती है, या फिर लोग सोचते हैं कि मेरे सामने लोग नहीं है तो मैं किस तरीके से बात करूँ। अभी मेरे सामने देखने के लिए एक छोटा सा कैमरा का लेंस है, लेकिन कैमरे के पीछे पता नहीं अभी फिलहाल नौ लोग बैठे हैं, तो मैं उन नौ लोगों से बात कर रहा हूँ, कैमरे से बात नहीं कर रहा हूँ। तो ये कॉन्फिडेंस बढ़ाना जरूरी होता है स्पीकर के लिए। ट्रैकर के लिए अगर आप ट्रैकर के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको जैसे मैंने बताया कि कोर्स के पीछे से आपको काम करना पड़ेगा, उनके सवालों का जवाब देना पड़ेगा, उनको हेल्प करना पड़ेगा, प्लेटफॉर्म के बारे में समझाना पड़ेगा, जो भी उनके सवालात होते हैं कोर्स के रिलेटेड, उसके रिलेटेड आप ट्रैकिंग कर सकते हो। तो ट्रेनिंग खत्म होने के बाद आपको सर्टिफिकेशन दिया जाएगा और साथ ही साथ एस डब्ल्यू सी में आपको रोजगार हासिल करने का पूरा पूरा मौका है, पूरा भरपूर मौका है, एक तरीके से सुनहरा और अनोखा मौका भी है। तो ये देखिए, ये हम लोग आपके घर के दरवाजे तक लेकर आ रहे हैं कि आप हम लोगों से जुड़िए, अपनी जिंदगी को बेहतर बनाइए। अगर इसके बावजूद भी अगर कोई आ, अभी आ, इस प्लेटफॉर्म पे आना नहीं चाहता या फिर इसके बारे में जानना नहीं चाहता, तो आप हमें बताइए कि हम और किस तरीके से कोशिश करें कि आप लोगों तक हम पहुंच पाए, क्योंकि हम दो ढाई साल से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि लोग हमसे जुड़ें, इस प्लेटफॉर्म में भरपूर फायदा उठाएं, अपनी जिंदगी के साथ साथ अपने आने वाली पीढ़ियों की जिंदगी को भी बेहतर बनाएं। बट पता नहीं आ, हम हिंदुस्तानी पता नहीं हर चीज में हमेशा क्यों आखिर में आते हैं। जब ट्रेन निकल चुके थे प्लेटफॉर्म पे एक बोगी रह जाती है तो उस टाइम पे हम लोग जंप करना ज्यादा जरूरी समझते हैं, हमेशा बॉलीवुड स्टाइल में। <laughs> तो ये देखिए, यहाँ पे पर्सनल डेवलपमेंट के लिए हमारे पास Smart World कम्युनिटी में एक और नया कोर्स आया है, तो आप इस प्लेटफॉर्म पे जाके उस चीज को देख सकते हैं। कुछ कोर्सेस हैं फ्री में भी अवेलेबल हैं, आप और कोर्सेस को पहले लीजिए, उसके बारे में जानिए, आप फायदा हुआ नहीं हुआ, उसके बाद आप नेक्स्ट एडवांस लेवल के आप कोर्सेस लेके अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं।
तो ये था हमारा Smart World कम्युनिटी का अब तक जो भी मैंने आपको बताया सारा डिटेल। तो अब हम जान लेते हैं Sky World कम्युनिटी, जो कि बहुत ही सक्सेसफुल एक प्रोजेक्ट को हम लोगों ने सपोर्ट किया है और करते आ रहे हैं अभी भी, जो कि फाइनल स्टेज पे है। वो प्रोजेक्ट है Unitsky string technologies Inc company का uSky प्रोजेक्ट। uSky, ये दोनों कंफ्यूज ना हो आप, आ, हमेशा कई बार सवाल आते हैं कि UST क्या है, uSky क्या है। UST जो है इसका फुल फॉर्म है Unitsky string technology इंक, एक कंपनी है, और uSky जो है उसका प्रोडक्ट है। और ये एक इंटरनेशनल स्तर पे काम कर रहा है, जो कि कार्गो और पैसेंजर्स के लिए आसानी हो ऐसा एक फ्यूचरिस्टिक ट्रांसपोर्टेशन लेकर आ रहा है दुनिया में, जो कि सेकेंड लेवल का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है। तो ये है हमारे पास आधुनिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जिनमें कई सारी परेशानियाँ मौजूद हैं। अलग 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 जगहों पर अलग अलग तरीके के चैलेंजेस हमारे सामने देखने को मिलते हैं। जैसे कि सबसे पहली वाली तस्वीर में दिखाया गया है, मूसलाधार बारिश की वजह से परेशानियाँ झेलनी पड़ती हैं। और उसके बाद स्नो अवलांचे आप देख सकते हो, भारी हिमपात की वजह से भी रास्ते रास्ते बंद हो जाते हैं, जिनकी वजह से गाड़ियों का या फिर ट्रेन का आना जाना मुश्किल हो जाता है। तीसरी जगह पे आप देख सकते हो सैंडस्टॉर्म, मिट्टी की जो रेतीले तूफान होते हैं उसकी वजह से भी अच्छी खासी बनी सड़क भी ढक जाती है, उसको साफ करने में कई महीने लग जाते हैं। तो ये देखिए कार्गो के साथ जो हमारे सरद सामग्री के साथ जो परेशानियाँ जुड़ी हुई हैं, वो एक, एक आ, मैं आपको बता नहीं सकता। मैंने कई बार पर्सनल एक्सपीरियंस किया इन सब चीजों को। ये ट्रैफिक जब आ जाती है ना, नॉर्मली क्या होता है जब पैसेंजर के व्हीकल होते हैं ना, जब जिसमें इंसान बैठा रहता है, वो गाड़ियाँ बहुत जल्दी मूव कर जाती हैं। लेकिन ऐसी जो टैंकर्स वगैरह जो जाती है ना, फ्यूल, पानी या फिर ऑयल जो भी है, ऐसी सारी चीजों को ये बहुत जल्दी मूव नहीं कर पाती है, क्योंकि पानी का उसमें जो बहाव होता है टैंकों के अंदर, वो गाड़ी को हिलने पर मजबूर करती है, वो जल्दी पिकअप नहीं कर पाती है, जल्दी ब्रेक नहीं लगा पाती है। ये बहुत ज्यादा परेशानी होता है और बहुत ही लंबी लंबी कतारों में ये इसका आवागमन आवागमन स्थगित हो जाता है। तो इसके लिए हम लोगों के पास बहुत ही सिंप्लीफाइड और क्लियर ट्रांसपोर्टिव ट्रांसपोर्ट ऑल्टरनेटिव लेकर आए हैं, जो कि ये है यू ट्रक। ये यू ट्रक जो है ऐसी लिक्विड ट्रांसपोर्टेशन को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने में बहुत ही ज्यादा सक्षम है। और ये तीन सेकंड में, तीस नहीं तीन सेकंड में लोडिंग और अनलोडिंग करने की क्षमता रखता है। और ये देखिए पैसेंजर्स ट्रांसपोर्टेशन के साथ भी वही सारी समस्याएँ जुड़ी हुई हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको कार्गो में बताया, लेकिन इसमें भी लंबी कतारें लगती हैं और बहुत ज्यादा इसमें टाइम वेस्ट होता है। तो इसके लिए हम लोगों के पास, हमारे पास एक और ट्रांसपोर्ट सिस्टम है ऑल्टरनेटिव, एक हैसल फ्री और क्लीन कम्यूनिट है, क्लीन कम्यूट है, जो कि ये जो है ज्यादातर गाँव कस्बों की जगह में इस्तेमाल होगा, क्योंकि एक suspendable string high strength string rail पे चलने वाली व्हीकल है। इसमें दो लोग सफर कर सकते हैं, इसको यू विंड कहा जाता है।
और इसके नीचे आप यहाँ पे देख सकते हो यू बस की एक तस्वीर दिखाई गई है, और मैं आपको आगे वाली स्लाइड्स में बताऊँगा जो कि अर्बन और सबर्बन के लिए इस्तेमाल की जाएँगी। लॉजिस्टिक्स के साथ क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम ये है कि कंटेनर्स वगैरह अपने आप मूव नहीं कर पाते, उनको एक, एक जगह से उठाकर दूसरी जगह पर रखने के लिए अलग मशीनरीज की जरूरत पड़ती है, जो कि, अ, कई बार बंदरगाहों पे क्या होता है, बहुत, अ, बड़े-बड़े, अ, तूफान आने की वजह से क्या हो जाता है, उसमें शिपिंग बहुत डिले हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा वक्त ज्यादा लगता है और पैसा भी ज्यादा लगता है। इसके लिए हम लोग एक, अ, बहुत ही स्मूथ और चीप शिपमेंट लेकर आए हैं। चीप मतलब, अ, खराब नहीं, सस्ता शिपमेंट लेकर आए हैं, जो कि यू काउंट कहा जाता है इसको। ये जो है 20 फुट से लेकर 40 फुट के लंबे कंटेनर्स को राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय स्तर पे एक जगह से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पहुँचाने की क्षमता रखते हैं, और ये 100 से लेकर 150 किलोमीटर की रफ्तार से, अ, दौड़ने की, अ, क्षमता रखते हैं। ये हमारे पास कुछ मौजूदा, अ, ट्रांसपोर्टेशन हैं जो उतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, ये अप्रभावी रह चुके हैं। अभी आपने रिसेंटली हाल ही में देखा होगा, आपने हाइपर लूप को डिसमेंटल किया गया है, क्योंकि ये भी 2014-15 के आसपास ही इन्होंने, अ, इस technology को दुनिया में लेकर आए थे। हमारे, अ, अ, वक्त में ही 2014-15 में जब हम लोगों ने भी शुरुआत करी थी, उसी वक्त में इन लोगों ने भी शुरुआत करी थी, लेकिन समहाउ ये फेल हो गए, technology फेल हो गई और इसको डिसमेंटल किया गया है। और बाकी ये सारी जो technology है कुछ future में आने के लिए ऐसे प्लानिंग हो रही है, कुछ ऑलरेडी, अ, हिस्ट्री में आकर जा चुके हैं जो कि सक्सेसफुल नहीं रहे। हमारे पास एग्जिस्टिंग सॉल्यूशंस एक और चीज है, उसको कैसे हम लोगों ने, अ, स्पेशली यू काउंट को कैसे ईजाद किया गया, उसके पीछे ये, अ, यहाँ पे जो आप तस्वीर देख रहे हैं बहुत बड़ा अहम रोल निभा चुके हैं। ये है मिस कैट जेकब्स और ये है मेरे एक और साथी मिस्टर अम्बेसडर क्रिश्चियन, और ये एक और साथी हैं जो कि एनाटोली जी के बहुत ही सह कर्मचारी हैं, बहुत ही करीबी कर्मचारी हैं। ये तीनों मिलकर जब यहाँ पे बेल्जियम के एंटवर्प में गए थे, ये बेल्जियम का एंटवर्प जो है, Belgium basically, uh, miss Kat Jacobs का जो है वो उनकी मातृभूमि है, जो कि मेरे मेंटोर और, अ, india के लिए क्यूरेटर रिस्पॉन्सिबल और मेरी अपलाइन मैनेजर भी रह चुकी है, अ, मतलब रही है अभी तक। तो ये जो बंदरगाह है ये दुनिया के सबसे बड़े बंदरगाहों में से चौथा, अ, स्थान हासिल करता है। जब यहाँ पे ये लोग ऐसे दौरे पर गए थे कि यहाँ पे क्या-क्या परेशानी है उनके बारे में जानने के लिए, हम ऐसे क्या सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं उसके बारे में जब जानने के लिए गए थे, तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे इतनी ज्यादा, अ, बारिश वगैरह होती है और इसके बड़े-बड़े तूफान आते हैं, जिसकी वजह से शिपमेंट जो है बहुत ज्यादा डिले हो जाती है। नमक के पानी की वजह से लोहा बहुत जल्दी गल जाता है और मिट्टी हिलने का बहुत सारी रीजंस होते हैं। तो ये सारे रीजंस को हम बहुत सालों से झेलते आ रहे हैं, हमारे पास कोई ऐसा एग्जिस्टिंग सॉल्यूशन नहीं है कि हम इन सब चीजों को पार कर पाए। तो मिस कैट जैकब्स ने ऐसे क्यूरियोसिटी में उन्होंने एक सवाल पूछा कि, कि ऐसी प्रॉब्लम आप कब से फेस कर रहे हो, तो उन्होंने कहा 12 साल से। तो का और 2 साल होते तो शायद उनका पूरा वनवास पूरा हो जाता। खैर उससे पहले UST वहाँ पे पहुँच गया।
तो जब इन्होंने सारी परेशानियों का हल निकालने के लिए ये सारे सवाल जब एनाटोली जी के पास लेकर गए तो उन्होंने कहा कि अभी हमारे पास फिलहाल वक्त है नहीं, जब वक्त आएगा तब बनाएंगे। तो यहीं से शुरुआत हुई थी यू कॉन्ट की, यहीं से यू कॉन्ट की शुरुआत हुई थी बेसिकली। तो चलिए uSky हमें क्या पेशकश करता है उसके बारे में भी जान लेते हैं थोड़ा। मुझे थोड़ा सा एक मिनट पानी का ब्रेक। तो हमारे पास सिंप्लीफाइड सॉल्यूशंस मौजूद हैं, वो है कार्गो और पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन के लिए। और हमारे पास जो आप यहाँ पे तस्वीरों में जितने भी सारे व्हीकल्स देख रहे हो, ये हमारे पास 16 से 17 व्हीकल्स हैं, कुछ अपग्रेड हो गए हैं अभी हाल फिलहाल में। इनमें सबसे पहले बनाई गई थी यू यूनिबाइक। ये यू बाइक जो है ये सबर्बन और अर्बन इसके लिए बनाया गया था, इसमें दो लोग सफर कर सकते हैं। उसके बाद धीरे धीरे से हमारे पास यू यूनिविन, उसके बाद आ गया हमारे पास यू कार और यू बस, और उसमें कुछ अपग्रेडेड वर्जन आ गए। और उसके बाद आया हमारे पास हाई स्पीड यूनिबस, यूनिमोबाइल, जिसको यू फ्लैश भी कहा जाता है। तीन अलग अलग नाम है, यू बस, यूनिमोबाइल और यू फ्लैश। उसके बाद हमारे पास आया यू ट्रक, यूनिट्रांस, और उसके बाद हमारे यूकॉन। ये इतनी सारी व्हीकल्स जो हैं हम लोगों ने पांच साल में हासिल कर लिए हैं। पांच साल में इतने अच्छे डिजाइन के व्हीकल्स को हासिल करना ये थोड़ा सा नामुमकिन वाली बात है, लेकिन फाइनली हम लोगों ने कर दिखाया है। इसके पीछे एक छोटा सा आपको एग्जांपल देता हूँ। अगर कोई लग्जरी टॉप एंड मॉडल की कार अगर बनानी है तो उसको डिजाइन से लेकर डिलीवरी तक कम से कम पांच साल का वक्त लगता है कस्टमाइज करने के लिए। लेकिन हम लोगों ने पांच साल में 16 से 17 इतने टॉप एंड और हाई मॉडल्स के व्हीकल्स पब्लिक के लिए रिलीज कर दिया है, तो ये वाकई में काबिल तारीफ वाली इंजीनियरिंग और एक तरीके का प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट है। तो यह है हमारा यू बाइक, जो कि मैंने अभी आपको तस्वीर में बताया था। सबसे पहले जो बनी थी व्हीकल वो यही है यू बाइक, जिसमें दो लोग सफर कर सकते हैं। ये जो तस्वीरें आपको यहाँ पे दिखाई जा रही है ये बेलारूस के इको टेक्नो पार्क में असल जिंदगी में मौजूद है। ये तस्वीरों में छोटी दिख रही है, लेकिन ये व्हीकल्स बहुत बहुत बड़े हैं। और ये है हमारा यू बस एक और जो है, ये भी ट्रैक से जुड़ी हुई है, असल जिंदगी में मौजूद है बेलारूस के इको टेक्नो पार्क में। ये जो आप यू बस देख रहे हो, ये यू बस ऑलमोस्ट हमारी जो नॉर्मल यहाँ पे हम लोग बस देखते हैं इतनी बड़ी यू बस की एक व्हीकल है ये। और ये है हमारा यू कार। यू कार के बारे में मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि इसमें और उसमें क्या फर्क है। यू कार जो है एक ट्रॉपिकल वर्जन है, और ये तस्वीर तब ली गई थी जब शारजा में पहली बार पहला एंकर लगा के एक ट्रैक, मतलब एंकर्स लगा के जब पहली बार इसमें फर्स्ट ट्रैक इसमें अलाइन कर दिया गया था, उस टाइम पे ये टेस्ट करने के टाइम पे ये तस्वीर ली गई थी। इसीलिए यहाँ पे नीचे आपको ज्यादा बंजर जमीन देखने को मिल रही है। तो यू कार क्या है? यू कार जो है वो एक ट्रॉपिकल वर्जन व्हीकल है। ट्रॉपिकल वर्जन इसको इसीलिए कहा जाता है कि ये सख्त सर्दी अगर minus twenty three to twenty five degree भी हो तो इसके अंदर व्हीकल के अंदर का रूम टेम्परेचर जो है वो बहुत ही नॉमिनल आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि एक रूम टेम्परेचर होता है एसी लगाने के बाद बाईस से तेईस डिग्री टेम्परेचर।
वैसा आपको रहेगा। या फिर अगर आप गल्फ कंट्रीज जैसे माहौल में अगर आप चले जाओ, या फिर अपनी दिल्ली ले लो, 40-45 डिग्री की कड़कती धूप में भी आपको अंदर का रूम टेम्परेचर जो है बहुत ही नॉमिनल मिलेगा, इसीलिए इसको ट्रॉपिकल वर्जन कहा गया है। और ये है हमारा यू ट्रक, जैसे कि मैं बता रहा था, ये तीन सेकंड में लिक्विड ट्रांसपोर्टेशन को लोडिंग और अनलोडिंग करने की कैपेसिटी रखता है। और ये यहाँ जो ऊपर जो आप बेल्ट जैसी चीज देखे हो, ये है यूनिट्रांस। इसको दोनों को कंबाइन करके भी ये इंडस्ट्रियल एरिया में इसको इस्तेमाल में लाया जा सकता है। ये देखिए यहाँ पे यूट्रांस, यूट्रांस जो है वो एक हॉरिजॉन्टल बेल्ट के तौर पे चलेगी, जहाँ पे आप देख सकते हो ये इंडस्ट्रियल रिलेटेड या फिर माइनिंग रिलेटेड कामों में इस्तेमाल में लाई जा सकती है। इसके साथ यू ट्रक को भी इस्तेमाल किया जा सकता है कंबाइन करके। ये है हमारा यू विंड, जो मैंने आपको बताया था पहली, सॉरी, यू विंड जो है ये गांव कस्बों में इस्तेमाल में लाई जाएगी, रिमोट एरियाज में, और एक हाई स्ट्रेंथ स्ट्रिंग रेल पे, सस्पेंडेड स्ट्रिंग रेल पे चलने वाली व्हीकल है। यहाँ पे आप जो तस्वीर में देख रहे हो ये एक तरीके का ड्रोन है। इसमें किसी भी तरीके के पायलट को बैठने का मौका नहीं मिले, अ, नो, मौका नहीं है, क्योंकि कम्प्लीटली रिमोट कंट्रोल्ड ड्रोन है। ना ही इसमें किसी भी तरीके का कंट्रोल स्टिक आपको देखने को मिलेगा। ये मिस कैट जेकब्स जब दूसरी बार वो बेलारूस में दौरे पर गई थी तो वहां पे इन्होंने देखा तो थोड़ा सा उनको आश्चर्य हुआ कि ये चीज है क्या, तो उन्होंने तस्वीर ली थी और पता चला कि ये ड्रोन है। ये इसलिए इसको इस्तेमाल में लाई जाती है। यहाँ पे दूसरी वाली तस्वीर में जो आप एंकर देख रहे हो, ये एंकर को एक जगह से दूसरी जगह पर जहां भी प्रोजेक्ट बन रहा है उस जगह पर ले जाकर रखने के लिए में काम में इस्तेमाल में लाई जाती है ये ड्रोन। और ये ड्रोन जो है एक हजार टन जितना वजन उठाने की क्षमता रखता है, मतलब एक हजार टन जितना वजन उठाने की बहुत आसानी से ये उठा सकते हैं ड्रोन। और ये है हमारा यू फ्लैश, यूनिमोबाइल या फिर ओके करेक्ट, यू फ्लैश या फिर यूनिमोबाइल बोल सकते हो आप। और ये है मिस कैट जेकब्स और मेरे एक और साथी मजर क्रिश्चियन, जहां पे इन लोगों ने अंदर बैठ के इसकी तस्वीर में खींच के हम हम लोगों के सामने रखी है। इसके पीछे की मैं आपको कहानी बताता हूँ, बहुत ही खूबसूरत कहानी है। ये हर दो साल में एक बार जर्मनी में एक प्रदर्शनी होती है जिसको इनोट्रांस कहा जाता है। वहां पे बड़े-बड़े साइंसदान या फिर इंजीनियर लोग ही जाते हैं जो भी इसमें दिलचस्पी रखते हैं फ्यूचरिस्टिक ट्रांसपोर्ट, एक हिसाब से आप आ, क्या बोल सकते हो, फ्यूचरिस्टिक चीजों में, इलेक्ट्रॉनिक चीजों में या फिर इलेक्ट्रिकल ऐसी चीजों में जो भी नए नए इजाद होते हैं। तो वहां पे इसको यू फ्लैश को सफेद कपड़े से, चादर से ढक के रखा हुआ था और नीचे लिखा था रशिया में एक यू फ्लैश. तो लोगों ने उतना ध्यान नहीं दिया, तो उनको लगा कि रशिया ने फिर से कोई नया एमनिशन बना लिया है, रॉकेट लॉन्चर वगैरह लेकर आए। उन लोगों ने उतना ध्यान नहीं दिया और उतना ना ही उन्होंने इसमें दिलचस्पी दिखाई। जैसे जैसे दिन ढलता गया और शाम चढ़ती गई और इसके ऊपर से कपड़े को हटाया गया, इसको अनवेल किया गया, तो लोग इसको देखकर हक्के बक्के रह गए और पूरी प्रदर्शनी में जहां जहां भी कोने में लोग मौजूद थे सारे इस पर उमड़ पड़े देखने के लिए, इसके अंदर बैठने के लिए, सेल्फी लेने के लिए, आनंद लेने के लिए, इसका लुत्फ उठाने के लिए। तो वो सारे क्राउड को कंट्रोल करते करते तीन दिन लग गए और तीन दिन में इन लोगों ने ठीक से खाना पीना भी नहीं किया। तो वहां से ये technology लोगों को इंस्पायर करती गई। तो ये है हमारा यू काउंट, ये भी बेलारूस के ट्रैक से जुड़ी हुई थी। जब इसको विदाउट कैप एक ट्रायल करके देख रहे थे तो वहां पे इसको एक छोटा सा पिक्चर ले लिया ताकि लोगों को पता चले कि technology दिखती कैसे, किस तरीके से काम करती है। और हो सकता है उस टाइम पे थोड़ा बहुत डेवलप भी कर रहे हो, कुछ अपग्रेड कर रहे होंगे। और यहाँ पे एक और तस्वीर में आप देख सकते हो यू कार ट्रॉपिकल वर्जन के साथ साथ हमारे यू काउंट का एक और जो है कंटेनर इस पे हैंग करके तस्वीर ली गई, जहाँ पे एनाटोली जी के बेटे के साथ साथ वहाँ के सारे कर्मचारियों के कर्मचारियों को मिलाकर एक तस्वीर ली गई है। लेकिन यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि इस कंटेनर पे कुछ लिखा है, transport net cost from one dollar per hundred ton kilometre. कहने का मतलब है अगर आपने एक सौ टन जितना, मतलब ऑलमोस्ट एक लाख जितना वजन अगर आप ट्रांसपोर्ट करते हो एक किलोमीटर के लिए, तो आपको सिर्फ सौ डॉलर सॉरी एक डॉलर देना पड़ेगा, जो कि हिंदुस्तानी सौ रुपए, सौ रुपए मान के चलिए एग्जाम्पल, सौ रुपए हिंदुस्तानी आपको देने पड़ेंगे एक लाख जितना वजन एक किलोमीटर ले जाने के लिए। अगर मैं आज दिल्ली की बात कर लूं तो मुझे अगर दस किलो का सामान लेकर आना होता है ए पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, तो मुझे कम से कम पचास रुपए देने होते हैं या फिर सौ रुपए देने होते हैं मान के चलिए। तो सोच के देखिए चीजें हम तक कितनी सस्ते में मिल सकती हैं, कितने कम समय में हम तक पहुंच सकती हैं। और ये हमारा यू लाइट, यू लाइट की भी इजाद के पीछे एक छोटी सी कहानी है। और इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये व्हीकल क्या है। ये व्हीकल जो है एक्रावल, ये भी एक टेक्नो पार्क है, इको टेक्नो पार्क में ही मौजूद है वो भी। वहां पे अब तक दो हज़ार किलोमीटर जितना टेस्ट रन पूरा कर चुका है। और इसके पीछे की कहानी ये है, यहाँ पे एनाटोली जी जो यहाँ पे खड़े हैं तस्वीर में, यही है, ये एक साइंसदान है, बहुत ही अच्छे इंजीनियर भी हैं। तो ये जब यूलाइट की इनके पास रिक्वायरमेंट आई तो उस समय ये आ, तिब्बत के दलाई लामा जी धर्मगुरु जो हैं उनसे मुलाकात करने के लिए गए थे। तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे जो भक्तादि लोग आते हैं मोनास्ट्री पे, तो उनको बहुत सारी परेशानियां झेल झेलना पड़ता है। कई बार जानवरों से हमला ओवर हो जाते हैं या फिर इंसानों को जान का जोखिम होता है या फिर कई बार पर्यावरण को भी धक्का होता है। क्या होता है ना, सफर के दौरान आपको खाने पीने का भी बहुत सारी चीजें होती हैं, तो खा पी के चीजें वहीं पे फेंक देती है, तो उसकी वजह से पर्यावरण पे भी बहुत ज्यादा असर हो रहा है। तो उन्होंने बताया कि कुछ ऐसा सोल्यूशन हमारे लिए भी निकालिए तो हम ताकि पर्यावरण को बचाने के साथ साथ हमारे भक्तादों की जान को भी जोखिम ना हो, इस तरीके से था इंसानों का जानवर से जान का जोखिम ना हो और जानवरों का इंसानों से जान का जोखिम ना हो। तो इस तरीके से कुछ वार्तालाप हुई थी। तो उन्होंने फाइनली जब वो वापस आए अपनी जगह पे तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना इस तरीके का व्हीकल में बनाओ। अब ये है यूलाइट। अब ये बहुत जल्दी शारजा में भी टेस्टिंग के लिए जाने वाली है। ये 2000 किलोमीटर का, 2000 से लेकर 10,000 किलोमीटर का टेस्ट रन पूरा कर चुकी है, पानी, जंगल, पहाड़, इन सभी जगहों पे। और ये है हमारा सी पोर्ट जो कि आने वाले भविष्य में कुछ इस तरीके से बहुत ही स्लीक एंड स्मार्ट डिजाइन तरीके से दिखेगा। और पानी देखिए यहाँ पे कितना साफ सुथरा है। और ये जो है समुद्र के तट से 10 किलोमीटर अंदर बनाया जाएगा एक पटरी के तौर पे, और वहीं पे जो पानी के जहाज जो है अपना माल लाएँगे, लोडिंग और अनलोडिंग हो जाएगी और वहाँ से जो है यूकॉन्ट अपना काम करना शुरू कर देगा। जो कि मैंने बताया कि बीस बीस फुट कंटेनर से लेकर 40 फुट लंबे कंटेनर्स को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उसको इस्तेमाल में लाया जा सकता है। और ये है हमारा linear city in unity with nature. कहने का मतलब है जो आने वाले भविष्य में जो इमारतें होंगी वो कुछ इस तरीके से दिखेंगी, और जिसके साथ हमारा जो Unitsky String Technology इंक की जो प्रोडक्ट है, uSky का जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, वो इसको इस समय इस तरीके से इस्तेमाल में लाया जाएगा हाई स्ट्रेंथ स्ट्रिंग रेल्स के जरिए से। तो इसीलिए इसको इन यूनिटी विथ नेचर कहा गया है। ये देखिए, ये जो technology के जो ऑथर हैं, जो लेखक हैं, वो है एनाटोली जी। ये एक ऐसी हसीन शख्सियत है जिन्होंने अपनी जिंदगी की 40 साल इस technology के पीछे लगा दी और आज ये technology पूरे दुनिया में प्रशंसा पा रही है और साथ ही साथ हमारे जैसे लोग भी इस technology में जुड़ गए हैं और इसको प्रोपोगेट कर रहे हैं। तो ये, ये जो है जनरल डिजाइनर है और Unitsky String Technology इंक के प्रमुख हैं, बोर्ड ऑफ चेयरमैन है और इनका पूरा नाम है एनाटोली यूनिट्सकी युदियोर्दोविक। ये 150 से भी ज्यादा आविष्कार कर चुके हैं, 20 किताबें लिख चुके हैं जिनको मोनोग्राफ कहा जाता है, और 200 ऐसे साइंटिफिक पेपर्स के ये लेखक रह चुके हैं। मैं आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के सामने एक छोटा सा सवाल रखना चाहूंगा। अ, अगर आपने ऐसी कोई इजाद करी है, इन्वेंशन किया है, कोई ऐसी किताब लिखी है, या फिर आपने ऐसे कोई साइंटिफिक पेपर लिखा है, तो मैं आपसे निवेदन करता हूं कि वो मेरे पास लेके आइए, मैं पूरी दुनिया के सामने ले जाने का जिम्मा उठाता हूं।
अगर आपने ऐसा कोई भी इन्वेंशन नहीं किया है, कोई भी ऐसी किताब नहीं लिखी है, कोई भी ऐसी ऐसा साइंटिफिक पेपर नहीं लिखा है जो कि पर्यावरण के भी आ, के भी आ, को भी फायदा पहुंचाए और साथ ही साथ इंसानी जिंदगी को भी फायदा पहुंचाए, तो आप मेरे साथ मेरे पास लेकर आए, मैं आपको पूरी दुनिया के सामने ले जाकर आप एक हिसाब से मशहूर कर दूँगा। नहीं तो आप इस technology को क्यों अपना सहयोग या फिर योगदान नहीं देना चाहते, या फिर आप अपनी जिंदगी को क्यों बेहतर नहीं बनाना चाहते, या फिर आपकी आने वाली पीढ़ियों को इस technology का सहयोग या फिर योगदान किस तरीके से नहीं करना चाहते या फिर क्यों नहीं करना चाहते। एक छोटा सा सवाल है, आपको छोड़ के जा रहा हूं, ये आप पे निर्भर करता है कि आप किस तरीके से उसको लेना चाहते हैं। और ये है नडेजा कोसारेवा, ये अनाटोली जी की धर्मपत्नी है। इस technology को आगे बढ़ाने में और दुनिया के सामने लाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। जैसे कि हमारी हिंदुस्तानी भाषा में एक कहावत बहुत ज्यादा मशहूर है कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ है। तो इसी तरीके से आज थोड़ा सा वक्त बदल गया है, तो उसी तरीके से हर कामयाब औरत के पीछे एक सब्र वाला मर्द का भी हाथ है। तो ये है नडेजा कोसारेवा जी। तो हमारे कुछ पेटेंट सर्टिफिकेट्स और एग्जीबिशंस के बारे में भी बात कर लेते हैं। हमारे पास 130 पेटेंट्स मौजूद हैं जो कि पूरी दुनिया भर में मशहूर हैं, चाइना से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक। और ये हमारे कुछ इनिशियल डिजाइन्स हैं और ट्रायल्स हैं जिनको एनाटोली जी Unitsky ने Unitsky जी ने अपने प्रारंभिक दिवसों में इसको इस्तेमाल किया था। ये यहाँ पे कुछ पेपर के कटआउट्स हैं, किस तरीके से इसके डिजाइन की शुरुआत हुई थी और आप कहाँ तक पहुँची है। ये एक ट्रैक और ट्रक दोनों आज भी इको टेक्नो पार्क बेलारूस में मौजूद हैं, जो कि पहले प्रारंभिक स्तर पे इन लोगों ने इस, इन्होंने इस्तेमाल करी थी। और हमारे पास एक और नया प्रोजेक्ट आ रहा है जिसको you space कहा जा रहा है। You space इसको इसीलिए कहा जा रहा है, जैसे कि आप इस तस्वीर में देख सकते हो, देखने में एक कैप्सूल की तरह दिख रहा है, एक आ, आ, किसी स्ट्रिंग से जुड़ा हुआ। ये एनाटोली जी इसीलिए लाना चाह रहे हैं कि दुनिया में जिस तरीके से हरियाली पहले मौजूद थी, अच्छा वातावरण पहले मौजूद था, आज वो चीज मौजूद नहीं है, धीरे धीरे से खत्म हो रही है। इसीलिए ये सारे छोटे मोटे बड़े कारखानों को जमीन से उठाकर अंतरिक्ष में ले जाना चाहते हैं ताकि सारा काम वहां अंतरिक्ष में हो। इसीलिए इसको you space नाम दिया गया है। और इसमें भी आपको योगदान और सहयोग देने का मौका मिलेगा, लेकिन अभी तक ये इसका अनाउंसमेंट हुआ नहीं है, बहुत ही जल्द हो जाएगा। और यह है हमारे कुछ अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनियां सिंगापुर से लेकर बर्लिन तक। और ये है हमारे हिंदुस्तान के ट्रांसपोर्ट और हाईवे के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर श्री नितिन गडकरी जी। अभी हाल फिलहाल में ये गए थे, ये कोई महीना डेढ़ महीना हो गया। मैं इस स्लाइड को बार बार इसीलिए आप लोगों के सामने लेकर आ रहा हूँ देखिए, अगर इतने बड़े अधिकारी हमारे गवर्नमेंट ऑफ india की तरफ से जाकर इस technology को इन्होंने देखा है, सराहा है और अपनाया है और वादा किया है कि बहुत ही जल्द इस technology को हिंदुस्तान में लेकर आएँगे। बड़े बड़े मेजर सिटीज हैं जैसे कि बैंगलोर, पुणे, मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद जैसे बड़े बड़े सिटीज में ये चाहते हैं कि यहाँ पे ट्रैफिक कंजेशन बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पे बहुत जितना जल्दी हो सके बहुत ही जल्द इस technology को लाना चाहते हैं। तो अगर इनके विजिट कर कर आने के बाद, इनके बोलने के बाद भी अगर हम हिंदुस्तानी इस technology को नहीं अपना रहे हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक बात है कि हम ना ही अपने बारे में सोच रहे हैं, ना ही हम अपने पर्यावरण के बारे में सोच रहे हैं, ना ही हम अपने आने वाली पीढ़ियों के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं। बस ये है कि बाहर जाओ, मत खाओ पियो, घर आओ, कंबल ओढ़ के सो जाओ, बस यही काम में लगे हैं हम और कुछ नहीं। तो अभी रिसेंटली पेरू से एक गेस्ट आए थे, उन्होंने यहाँ पे इस technology को देखा, सराहा और उन्होंने भी इस technology को अपने कंट्री में अपनाने के लिए बहुत ही बहुत ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट दिखाया है। क्योंकि पेरू में क्या है, वहाँ पे बाढ़, समुद्री इलाका आइलैंड होने की वजह से क्या है, वहाँ पे बाढ़ वगैरह बहुत जल्दी आता है और तूफान वगैरह बहुत ज़्यादा आते हैं। तो इसी वजह से वहाँ के लोग पेड़ों पर घर बनाना शुरू कर दिया था। तो उसके बाद धीरे धीरे से एक टूरिस्ट स्पॉट बन गया वो। तो वहाँ पे लोग अभी ज्यादातर इसीलिए जाते हैं कि ट्री हाउसेस में रहने का मौका मिलेगा और वहाँ से व्यू बहुत ही अच्छे तरीके से दिखता है और रास्ते उतने खास नहीं है, अच्छे नहीं है। इसी वजह से वहाँ के जो गेस्ट आए थे वो चाहते हैं कि इस technology को अपनाने के जरिए से वो और भी ज्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं पेरू को। और ये मेरे लिए बहुत ही ज्यादा और बहुत बड़ी खुशखबरी है। रिसेंटली हाल फिलहाल में आ, आ, मैंने और मिस पारुल शर्मा जी ने एक नया पोजीशन हासिल किया है इस कंपनी में, skyworld कम्युनिटी में। India is on fifth position in top five community managers और स्पीकर्स के तौर पर, जो कि मैं और वो दोनों हम हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं। स्पीकर के तौर पे मैंने पांचवें पोजीशन को हासिल किया है, जो कि मेरा स्कोर रहा है आठ। और मिस पारुल शर्मा जो है sky world community manager for pan India के लिए हैं, उन्होंने अपना स्कोर हासिल किया था 206 और ये भी पांचवें पोजीशन पे आई है। तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा गर्व की बात है कि कहाँ क्लाइंट के तौर पे हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी शुरू करी थी, कहाँ दो ढाई साल के बाद वो भी एक अच्छे खासे मुकाम पर पहुँच गई, मैं भी एक अच्छे खासे मुकाम पर पहुँच गया यहाँ पे। और हम दोनों बहुत ही गर्व के साथ हमारे हिंदुस्तान, भारत और india को रिप्रेजेंट करते हैं। और हमें सही में मायने में बताऊँ तो हमें बहुत ज़्यादा गर्व महसूस हुआ जब हम लोगों को ये खिताब से नवाजा गया कि हम टॉप फिफ्थ पोजीशन पे हैं। तो सोचिए एक सौ बयासी मुल्कों में टॉप फिफ्थ लाने के लिए कितनी ज़्यादा मेहनत करी होगी और कितना ज़्यादा हम लोगों तक चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि ये ऐसी technology है कि आप भी इसमें योगदान दो, सहयोग दो, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाओ और आपको रोजगार भी मिलने का मौका है इसमें। खैर, सब अपनी अपनी सोच है और अपनी अपनी मेहनत है। तो चलिए अब हम प्रोडक्शन और रिजल्ट्स के बारे में भी जान लेते हैं। ये है हमारा इको टेक्नो पार्क जो कि मरीना गोरका में मौजूद है और ये सारी चीजें बेलारूस में मौजूद है। मैं प्रेजेंटेशन की शुरुआत से इसके बारे में बात करता आ रहा हूँ। तो यहाँ पे जो आप हरियाली देख रहे हो, ये हरियाली पहले से नहीं थी, ये एक बंजर और बदबूदार जमीन थी जहाँ पे रशिया की आर्मी ड्रिल किया करती थी, हर रोज अपना व्यायाम किया करती थी। एनाटोली जी ने इसी जमीन को चुना ताकि वो चाहते थे कि कुछ आने वाले सालों में, जैसे कि अभी 2024 में हमें जो नज़ारा देखने को मिला है, इसके पीछे बहुत ज्यादा मेहनत है, बहुत ज्यादा लोगों का इसमें योगदान और सहयोग रहा है। और ये जो आप सफेद धारियां देखने को आपको जो देखने को मिल रही है, ये सारे जो वहाँ पे ट्रैक मौजूद है जहाँ पे अभी टेस्ट रन होते रहते हैं। और ये जो पानी के पॉन्ड्स वगैरह, तालाब वगैरह आपको देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे आप मछलियां वगैरह पकड़ सकते हो। और उसके साथ ये छोटे सा छोटा सा यहाँ पे गार्डन जैसा आपको दिख रहा है, यहाँ पे खेती बाड़ी होती है ताकि यहाँ पे फल फ्रूट सब्जी वगैरह उगाया जाए, क्योंकि यहाँ पे जो डेलीगेट्स आते हैं वो इन सब चीजों का आनंद ले पाए और साथ ही साथ इस technology को अपना पूरा पूरा सहयोग दे। और यहाँ पे जो आप एक और चीज देख रहे हो, एक घर देख रहे हो, ये एक इको हाउस है। ये इको हाउस भी इसीलिए बनाया गया था कि अगर इसके बगल में भी यहाँ से पटरियां वगैरह गुजर रही हैं, अगर यहाँ से ट्रैक्स गुजरते हैं या फिर ये व्हीकल्स वगैरह गुजरती है, तो आपको किसी भी तरीके की परेशानी का सामना करना ना पड़ेगा। अगर आज मैं दिल्ली की बात कर लूं तो अगर कोई मेट्रो के बहुत ही करीब में दुकान है, मकान है, तो उनको पता है कि एक बार मेट्रो गुजरने से क्या हालत होती है घर की और दुकान की। और UST innovation centre in the UAE, ये जो है यूएई का अभी जो है सेकेंड टेस्टिंग और सर्टिफिकेशन सेंटर है। यहाँ पे भी काम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और यहाँ पे चौथा टेस्ट ट्रैक भी बन चुका है अभी हाल फिलहाल में, उसको भी टेस्ट रन किया गया उस पे व्हीकल यू कार्ट, इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। यह है UST innovation centre in the UAE. एक और चीज है, यहाँ पे भी एक और इको हाउस बनाया गया है। ये इको हाउस में जो आपको हरियाली देखने को मिल रही है, इसके पीछे एक और प्रोजेक्ट इसमें इन्वॉल्व है जिसको uTerra कहा जाता है। उसके लिए आप हमारे एवरी वीक जो ट्यूसडे हिंदी में मैं देता हूँ youtube पे लाइव आकर, और एवरी वेडनेसडे जो है मिस पारुल शर्मा आती हैं इंग्लिश में uTerra का लाइव इन्फो सेशन लेकर आती हैं। उन चीज को इस्तेमाल करके यहाँ पे हरियाली उगाई गई है। ये बिल्कुल ही ऑर्गेनिक और नेचुरल तरीके से हरियाली यहाँ पे उगाई गई है। ये आप सारे डेलीगेट्स देख सकते हो, सारे वियतनाम से आए थे यहाँ पे। और ये uTerra प्रोजेक्ट को भी बहुत ही ज्यादा भरपूर तरीके से सहयोग और योगदान मिल रहा है। बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है वो भी uTerra. तो ये है हमारे ऑफिस और यहाँ पे कर, काम करने वाले कर्मचारियों की कुछ तस्वीरें। ये ऑफिस जो है ये बेलारूस की राजधानी मिन्स्क में मौजूद है और इसमें कम से कम पचास से साठ ऐसे लैबोरेटरीज मौजूद हैं जहाँ पे इसकी Unitsky String Technology की uSky प्रोडक्ट को डेवलप किया जाता रहता है। हर रोज कुछ ना कुछ इसमें डेवलपमेंट होता रहता है। और ये है हमारा मरीना गोर का बेलारूस का इको टेक्नो पार्क है, जिसमें एनाटोली जी के साथ यहाँ पे काम करने वाले हजार से भी ज्यादा कर्मचारियों ने एक छोटी सी तस्वीर खिंचाई थी। अगर आप या फिर आपकी आने वाली पीढ़ी, आपके बच्चे इंजीनियरिंग में बहुत ज्यादा अपना दिलचस्पी दिखाते हैं या फिर दिखा रहे हैं या फिर आप दिखाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे दिए गए हुए कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर संपर्क करके आप अपना इंटरव्यू देकर यहाँ पे इस technology के साथ आप जुड़ सकते हैं। लेकिन याद रखिए, यहाँ पे इंटरव्यू देने से पहले आप कंपनी के बारे में अच्छे तरीके से इन डिटेल में जान लीजिए, उसके बाद ही आप इंटरव्यू दीजिए, वरना इंटरव्यू में शायद हो सकता है फेल हो सकते हो, क्योंकि बहुत ज्यादा टफ इंटरव्यूज होंगे, क्योंकि ये लोगों की जिंदगी और पर्यावरण से जुड़ी हुई technology है। इसमें किसी भी तरीके की खामियाँ देखने का देखना पसंद नहीं करेंगे कोई भी। और ये है हमारा कारखाना, यहाँ पे आप देख सकते हो यू एक जगह पे you car और कर्मचारी और दूसरी जगह पर यू बस में कुछ और थोड़ा सा डेवलप इसको किया जा रहा है। और ये है हमारा कारखाना जो है, पहले ये बीच वाली बिल्डिंग मौजूद थी, अभी हाल फिलहाल में ये सफेद और ये नीले रंग की भी इसमें बिल्डिंग बनाई गई है, कारखाने को डेवलप किया गया है। मैंने अभी तक जितने भी व्हीकल्स, मशीनरीज, कारखाना या फिर ऑफिस की बिल्डिंग दिखाई है, इस पे किसी भी तरीके के बैंक का लोन या फिर कर्जा मौजूद नहीं है। इसमें जो भी संपत्ति है वो सारी की सारी संपत्ति कंपनी की है। अगर खुदा ना खास्ता अगर कल के दिन कुछ हो भी जाता है तो कंपनी के पास इतनी ज्यादा संपत्ति है कि वो सब कुछ बेच बाच कर निवेशकों का एक एक पैसा पाई पाई वापस लौटाने की क्षमता रखता है। और ये हमारा uSky का एक जो बेलारूस का एक मैप है। यहाँ पे अब तक डेढ़ सौ से भी ज्यादा इंटरनेशनल डेलीगेट्स जो है यहाँ पर विजिट कर चुके हैं और इस technology को बहुत ही सराहा और उन्होंने अपनाया है 2014 से लेकर 2024 तक। और ये है हमारी ऑथेंटिक वेबसाइट की लिंक, आप यहाँ पे क्लिक करके या फिर सॉरी कहने का मतलब है इस लिंक के जरिए से जाकर आप इस technology के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे एक और आपको सबसे ज्यादा और सबसे फायदेमंद एक चीज है, ये थ्री डी ऑप्शन में मौजूद है। इस वेबसाइट में आपको वो पूरा बेलारूस का जो टेस्टिंग सेंटर है वो पूरा का पूरा नजारा आपको थ्री डी में देखने का मौका मिलेगा। बहुत करीब से आपको ये technology देखने का मौका मिलेगा। लेकिन आप यहाँ पे दिए गए हुए ऑथेंटिक वेबसाइट के जरिए से ही जाइए, वरना गूगल में रैंडमली क्लिक करके जाएँगे तो हो सकता है वो एक फ्रॉड लिंक पे ओपन हो जाए और वहाँ पे अगर आपने निवेश करने का प्लान किया तो आपका पैसा भी बर्बाद हो सकता है। तो ये है एनाटोली जी का एक और अपना सोशल मीडिया का जो है Unitsky डॉट इंजीनियर। इस वेबसाइट पे भी जाके इनके बारे में भी ज्यादा आप डिटेल हासिल कर सकते हो। और हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी मौजूद हैं, फेसबुक, youtube, ट्विटर, इंस्टाग्राम और लिंक्डइन पे भी हम लोग मौजूद हैं।
अ, मैं आगे बढ़ने से पहले आपको छोटी सी एक पर्सनल इल्तिजा करना चाहता हूँ, एक पर्सनली निवेदन करना चाहता हूँ। अगर आप कमेंट अच्छे तरीके से नहीं करना चाहते या फिर एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पर आप कमेंट नहीं करना चाहते, या हो सकता है कई बार हो जाता है गलती से कुछ कमेंट कहना कुछ चाहते हैं और कुछ और मैसेज पास हो जाता है, अगर आप वैसे नहीं कर सकते हो एक छोटा सा लाइक करके शेयर कर दीजिए, काफी है। क्योंकि अगर आपने एक गलत कमेंट कर दिया या फिर कुछ और तरीके से गल कमेंट किया, कुछ और तरीके से वो लोगों तक मैसेज पहुँच गया, तो इस technology के पीछे जितने भी लोगों के खून पसीने की कमाई है अरबों खरबों में, वो डूब सकता है। technology बदनाम हो सकती है, इनकी चालीस साल की मेहनत बर्बाद हो सकती है और साथ ही साथ मेरे जैसे छोटे मोटे रोजगारों का भी रोजगार जा सकता है। तो इसीलिए एक जिम्मेदार नागरिक होने के तौर पे और या फिर एक जिम्मेदार नागरिक के तरीके से आप कमेंट करिए या फिर इनके बारे में जान लीजिए पहले कमेंट करने से पहले। तो ये है हमारे कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के चैनल के क्यूआर कोड्स, आप चाहे तो अभी इसको स्कैन करके उस प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम, एस डब्ल्यू सी india फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम, या फिर आप जब भी वीडियो आप इस वीडियो को देख रहे होंगे उस टाइम पे स्कैन करके आप इस प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं। आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि इससे मेरा रोजगार जुड़ा है और साथ ही साथ मैं लोगों से जुड़ा रहना पसंद करता हूँ और अपनी राय देना भी पसंद करता हूँ और लोगों की राय लेना भी पसंद करता हूँ, क्योंकि इसी से कम्युनिटी बनती है। राय देने में भी भलाई है, राय लेने में भी भलाई है। और <clears throat> इस फीडबैक को देने के जरिए से एक फॉर्म फिल करेंगे, ये क्यूआर कोड स्कैन करने के जरिए से, तो आपको एक सरप्राइज गिफ्ट मिलेगा और ये सरप्राइज गिफ्ट जो है आपको एक ही बार मिलेगा, बार बार नहीं मिलेगा। तो इसीलिए आप थोड़ा ध्यान से आप बताएँ, फीडबैक दीजिए, क्या आपको इन्फो सेशंस अच्छे लगे, क्या फुल ज़्यादा पूरी तरीके से मैं इंफॉर्मेशन आपको दे पाया, नहीं दे पाया, क्या आप मुझे बार बार कैमरे के सामने फिर से लाना पसंद करेंगे, नहीं पसंद करेंगे, या फिर आ, मेरा समझाने का तरीका सही है, नहीं है, गलत है, ये आप लोगों के ऊपर निर्भर करता है। एक हिसाब से आप youtube देख रहे हो, कमेंट कर रहे हो, वही तरीके, उसी तरीके से काम करेगा ये। तो skyworld कम्युनिटी का हमारा एक छोटा सा स्लोगन है, we create the future and finance it. मतलब आ, आपका भविष्य हम नहीं बनाते, बनाने वाला तो ऊपर वाला है, हम तो सिर्फ एक जरिया है कि आप लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। तो ये है मेरी upline manager mentor miss Kat Jacobs और india की क्यूरेटर रेस्पॉन्सिबल भी हैं, और मैं Syed Minuddin स्पीकर और लीडर एस डब्ल्यू के लिए काम करता हूँ, india के बिहाफ में बात करता हूँ, इस technology को सपोर्ट करता हूँ।
और मैं लोगों तक भी इस technology का भरपूर फायदा उठाने की आवाज़ पहुंचाता हूं। तो थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, शब्बा खैर, शुभ रात्रि। और अगर आप ईमेल के जरिए से कुछ डिटेल्स हासिल करना चाहते हैं तो india at the rate skyway dot capital पे आप मेल वगैरह भेज के इसके सारे सवालों का जवाब हासिल कर सकते हैं, या फिर इंटरनेशनल व्हाट्सएप नंबर पे भी आप डिटेल हासिल कर सकते हैं, या फिर हमारे india का S W C India Facebook का हमारा एक पेज है, वहां पे भी आप जाकर आ, सारे अपडेट्स या फिर सारे डिटेल्स हासिल कर सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रिकॉर्डिंग अभी आ,